ये क्रैश कोर्स आपके लिए है अगर आप एक java डेवलपर हो या फिर अगर आप java डेवलपर बनना चाह रहे हो। अगर आप इंटरव्यू देने की सोच रहे हो या फिर इंटरव्यू दे रहे हो लगातार और वहाँ पे java के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ये क्रैश कोर्स आपके लिए होने वाला है। इस क्रैश कोर्स को मैंने ऐसे डिज़ाइन किया, ऐसे बनाया है, एक इंटरव्यू क्वेश्चन के बेसिस पे पूरे आधार पे सब चीज़ बनाया है इस क्रैश कोर्स का पूरा कॉन्टेंट। तो ये क्रैश कोर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो रहा है अगर आप spring boot का इंटरव्यू देने जा रहे हो, अगर आप spring boot पे काम कर रहे हो, spring पे अगर आप काम कर रहे हो, या फिर java डबल ई या जिसको हम लोग Jarkarta डबल ई बोलते हैं उस पर काम कर रहे हो, तो उस पर भी ये बहुत ज़्यादा फिट बैठता है। चलो भाई, इस पर बात करते हैं कि हम लोगों ने किस किस चीज़ पे बात किया है एंड क्रैश कोर्स बनाया कैसे है, क्या क्या कंटेंट कवर किया है, ये सब चीज़ पहले बात कर लेते हैं, then हम क्रैश कोर्स के अंदर डाइव करेंगे एंड आपको मैं एक एक चीज़ सिखाऊंगा प्रैक्टिकल तरीके से। सबसे पहले हमने इस क्रैश कोर्स के अंदर वो सारे लेटेस्ट वर्जन पे सब चीज़ करके दिखाया है। सब चीज़ का मतलब हम लोगों ने सर्वलेट एपीआई यूज़ किया है, मतलब यूज़ करेंगे एंड लेटेस्ट वर्जन यूज़ करेंगे सर्वलेट एपीआई का फाइव या फिर सिक्स वर्जन यूज़ करेंगे जो कि अभी करंटली लेटेस्ट चल रहा है। टॉमकैट टेन यूज़ करेंगे जो कि करंट Jakarta पे काम करता है एंड उसके साथ हमने प्रोजेक्ट बनाया है, spring mvc कॉन्फ़िगर किया, लेकिन spring mvc से पहले हम लोगों ने सर्वलेट का प्रोजेक्ट बनाया, सर्वलेट बना के दिखाया है, सर्वलेट एक्सएमएल को यूज़ करके दिखाया है, सब चीज़ करंट वर्जन पे किया है। हमने इक्लिप्स को कॉन्फ़िगर भी किया है भाई, तभी तो डिप्लॉय होगा, तो सब चीज़ करके दिखाया है स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद हम लोगों ने spring को कॉन्फ़िगर किया है। spring कॉन्फ़िगर करते समय हम लोगों ने spring की कॉन्टेक्स्ट फाइल बनाई है, spring के कॉन्टेक्स्ट फाइल के अंदर चीज़ें कॉन्फ़िगरेशन किया है एंड हमने इस क्रैश कोर्स के लिए यूज़ किया है एक्सएमएल, क्योंकि इंटरव्यू का जो क्वेश्चन था उसमें एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात की गई है, तो पूरा ये क्रैश कोर्स एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन पे ही है, कैसे हम लोग एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन करेंगे एंड spring mvc कैसे हम लोग एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू अपने एप्लीकेशन के अंदर कॉन्फ़िगर करेंगे, तो वो सब चीज़ डिटेल में बात किया है। एंड जितना मैंने कंटेंट बताया इससे बहुत ज़्यादा गाइस कवर है कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्रैश कोर्स पूरे पूरे क्रैश कोर्स को एंजॉय करिए और आपको क्या करना है, बस कमेंट सेक्शन में हमें बताना है क्रैश कोर्स कैसा लगा, आप कहाँ से और आपका नाम लिख करके क्रैश कोर्स को अटेंड अटेंडेंस जरूर से लगा दिए। चलिए भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ये क्रैश कोर्स इंटरव्यू बेस्ड है तो उसके बारे में आपको डिटेल बताऊंगा वीडियो में। तो इस सीरीज के अंदर हम लोग ने इंटरव्यू क्वेश्चंस कवर अप किए हैं spring boot के एंड प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादातर मैंने कवर अप किए हैं। कुछ एनोटेशंस, इंपॉर्टेंट एनोटेशंस हमने कवर कर, कर रखे हैं, तो इस पूरी सीरीज को प्लेलिस्ट को जाके जरूर से देखिएगा, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चलिए अब समझते हैं क्या क्वेश्चन था। तो यहाँ पे जब हमारा स्टूडेंट वहाँ पे गया इंटरव्यू में तो उस, उसने बेसिक कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछे, उसके बाद spring boot उसने पूछा क्या होता है, और हमारे स्टूडेंट ने अच्छे से बताया spring boot क्या होता है, क्योंकि मैंने सब चीज़ सिखाया था भाई, उसने भी अच्छे से सीखा था, अच्छा बच्चा था, एक कह सकते हो डिसेंट बच्चा था। लेकिन फाइनली जब उसने बताया spring boot की हेल्प से हम ऑटो कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं एंड सब चीज़ कॉन्फ़िगर हो जाती है, तो उसने इंटरनली spring mvc के बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछे और spring mvc के बारे में क्वेश्चन पूछे। तो यार देखो spring mvc के जो बेसिक्स एनोटेशन सबको पता है, लेकिन उसने सिंपली पूछा कि जो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन होता है उस पर मुझे ज़्यादा नहीं जाना, क्या आप spring mvc को spring mvc को आप मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन करके दिखा सकते हो, और वो दोनों तरीके से java को यूज़ करके एंड java को यूज़ करके साथ ही साथ में एक्सएमएल को यूज़ करके, एक्सएमएल को यूज़ करके एंड आप java को यूज़ करके, ठीक है। तो spring mvc को कॉन्फ़िगर कॉन्फ़िगर करना था किसको यूज़ करके, एक्सएमएल एंड java को यूज़ करके। अब देखो यार इस क्वेश्चन को पूछने का मतलब, अब बहुत सारे लोग पूछेंगे, बहुत सारे लोग दिमाग में सोच भी रहे होंगे, बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन का एक काउंटर क्वेश्चन करेंगे, यार इस एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन या फिर java कॉन्फ़िगरेशन अब आजकल तो यूज़ होती नहीं है, या एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन तो एकदम ही नहीं यूज़ होती है, एंड java कॉन्फ़िगरेशन भी नहीं करनी पड़ती क्योंकि spring boot जो है ऑटो कॉन्फ़िगर करके सब चीज़ दे देता है। बट देखो यार इस क्वेश्चन का पूछने का सिंपल एक ही मतलब है कि क्या आपको मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन आती भी हैं कि नहीं आती हैं। तो अगर आप एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन कर देते हो spring mvc का, तो ये मतलब तय हो जाता है या ये प्रूव हो जाता है कि हाँ भाई आपको कॉन्फ़िगरेशन आती हैं, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एक्सएमएल भी कॉन्फ़िगर कर लोगे, java कॉन्फ़िगर कर लोगे, that means आपका कॉन्फ़िगरेशन का कॉन्सेप्ट क्लियर है। और यहाँ पे इंटरव्यूअर सिर्फ spring mvc कॉन्फ़िगर करने के लिए बोल रहा है, लेकिन हो सकता है कि आप जाओ तो मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन हाइब्रिड का करने को बोले या किसी चीज़ का भी मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन करने को बोल सकता है, सिर्फ आपकी नॉलेज को टेस्ट करने के लिए। अब देखो, अब आजकल एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन नहीं होता है, बट ऐसे इंडस्ट्री में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं तो पुरा, पुराने प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, आठ साल के, नौ साल के, दस साल के, इवन पंद्रह साल के प्रोजेक्ट चल रहे हैं। क्या उस बंदे को जो रिक्वायरमेंट थी वो पुराने प्रोजेक्ट्स के लिए आप डेवलपर चाहिए होगा, तो उसने ऐसा क्वेश्चन पूछा, बट आपको आनी चाहिए। If you are a Spring Boot developer, अगर आप spring boot डेवलपर बनना चाहते हो या अगर आप हो तो आपको ये कॉन्फ़िगरेशन आनी चाहिए। अब देखो जितनी भी कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है, तो यहाँ पे ये काम मैनुअल करना था, मैनुअल करना था और स्टूडेंट ने किया तो यार, बट चला नहीं, चला नहीं, क्योंकि अब जो नए वर्जन है उसमें java एक्स चेंज होकर Jakarta में चेंज हो गया। तो ये सब चीज़ हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे एंड हम पूरी चीज़ बताएंगे कैसे आप लेटेस्ट वर्जन कैसे यूज़ करोगे एंड साथ ही साथ में यूज़ करके हम दिखाएंगे। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ, कोई भी कॉन्फ़िगरेशन है यार, कॉन्फ़िगरेशन है उसको तीन तरीके से की जा सकती है। सबसे पहला एक तो XML, using XML, using XML कर सकते हो, या फिर आप प्योर java यूज़ कर सकते हो, प्योर java यूज़ कर सकते हो, java कॉन्फ़िगरेशन बीन्स बना के कर सकते हो, और या हाइब्रिड भी कर सकते हो। हाइब्रिड, हाइब्रिड का मतलब उसमें कुछ चीज़ें java की होंगी, कुछ चीज़ें एक्सएमएल की होंगी, तो हाइब्रिड भी कर सकते हो। और तीनों चीज़ें आनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है, आपको तीनों चीज़ें आनी चाहिए, आनी चाहिए अगर आप इंटरव्यू में जाते हो तो। हो सकता है कि पूछा जाए तो आप बता लो। तो हम चलते हैं भाई, ठीक है। कुछ और इंस्ट्रक्शन थे, जैसे आपको एक इक्लिप्स प्रोजेक्ट बनाना है, उसमें सबसे पहले एक सर्वलेट बनाना है, देन जो सर्वलेट से आप काम कर रहे थे उसको एमवीसी को कॉन्फ़िगर करके एमवीसी से करना है और spring mvc की अलग से डिपेंडेंसीज वगैरह लगानी। कुछ ऐसा लंबा चौड़ा स्टेटमेंट था और उस स्टूडेंट को मिल गया था, करना था जो कि नहीं कर पाएगा। तो आप लोग के सामने ऐसा क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल कर लीजिए। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले, इस वीडियो में हम लोग सिंपली कुछ ज़्यादा नहीं करने वाले, हम लोग कॉन्फ़िगरेशन यूजिंग एक्सएमएल देखेंगे। हम लिखेंगे देखेंगे how to configure how to configure configure Spring MVC and create simple controller controller how to configure Spring MVC and create simple controller using using XML configuration. तो आप बहुत सारी चीज़ सीखने वाले हो। एंड इससे पहले मैं आपको क्या करूंगा, ये तो दूसरा पॉइंट हो जाएगा हमारे वीडियो का। इससे पहले मैं एक चीज़ आपको और दिखाऊंगा, how to create web application using Eclipse. और हम लोग सिंपल एक सर्वलेट भी बनाएंगे एंड टेस्ट करेंगे एंड इसको रन करेंगे on Tomcat, latest Tomcat server, latest latest Tomcat server, ठीक है। लेटेस्ट मतलब टेन इलेवन जो भी लेटेस्ट होगा उसको यूज़ करेंगे। तो तीन चार पॉइंट्स हम लोग कवर अप करने वाले हैं। सबसे पहले ये कवर अप करेंगे एंड देन ये कवर अप करेंगे एंड देन इसको टू दे दो भाई, ठीक है। इसको हम लोग टू दे देंगे, वन क्यों आ जा रहा है, तो थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा one two and test on latest server एक कर दो। एंड ये जो है उसको फोर्थ कर दो, फोर्थ कर दो, ठीक है। तो ये चार चीज़ इस वीडियो के अंदर करने वाले। चलो भाई, तो मेरे पास यहाँ पे इक्लिप्स आईडी ओपन है, इक्लिप्स आईडी ओपन है। आपको क्या करना है सिंपली मैं बता देता हूँ, आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है Eclipse Eclipse download for J two double E या Jakarta टू डबल ई, वही है जे टू डबल ई आपको लिखना है। और जो पहली साइट ओपन होगी यहाँ से आपको इक्लिप्स डाउनलोड कर लेना। हो सकता है इंस्टॉलर डाउनलोड हो तो इंस्टॉलर डाउनलोड होगा तो वहाँ पे जब आप इंस्टॉल करेगा तो वहाँ पे Eclipse for J two double E select करके देन इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो मैंने लिनक्स का वर्जन, मैंने विंडोज़ का अपने दूसरे सिस्टम में इंस्टॉल कर रखा है, इस सिस्टम में मैंने अपना मैक का इंस्टॉल कर रखा है और हमारे पास लिनक्स का सिस्टम है उसमें लिनक्स का इंस्टॉल कर रखा है। इसका सिंपल सा मतलब होता है आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसी के अनुसार आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। चलो भाई, अब जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो हम सबसे पहले एक सिंपल वेब एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे। वेब एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे तो हम क्या करते हैं, राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और यहाँ पे मैं मेवन प्रोजेक्ट क्रिएट करूंगा। क्या? मेवन, ठीक है। मैं यहाँ पे एक बार आपको बताता चलता हूँ सब चीज़।
यहाँ पे आ जाइए एंड let's go. यहाँ पे हम क्या क्रिएट करेंगे, सबसे पहले Maven, Maven, Maven project create करेंगे और, और प्रोजेक्ट में वेब ऐप होगा। आप सिंपल प्रोजेक्ट भी क्रिएट कर सकते हो, देन बाद में इसको कन्वर्ट कर सकते हो। यहाँ पे ऑप्शन आता है, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, आप सिंपल प्रोजेक्ट भी क्रिएट कर सकते हो। डायनेमिक वेब प्रोजेक्ट, कौन सा, dynamic, dynamic web project and later then convert to Maven one, Maven में कन्वर्ट कर लीजिए। तो ये भी ऑप्शन है आपके पास, आप कर सकते हो बिल्कुल। बट मैं simply directly Maven application create करूंगा। देखिए राइट क्लिक करूंगा, न्यू पे जाऊंगा और यहाँ पे एक ऑप्शन है प्रोजेक्ट, या फिर आप क्या करिए, यहाँ पे जाइए, अपने सिंपली फाइल पे जाइए, न्यू पे जाइए एंड यहाँ पे एक ऑप्शन है मेवन प्रोजेक्ट। मैंने बताया ना, आप डायनेमिक वेब प्रोजेक्ट क्रिएट करके देन आप मेवन में भी कन्वर्ट कर सकते हो, बट डायरेक्टली आप मेवन पे क्लिक करिए एंड यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करिए। कहाँ बनाना है, मैं कहूँगा ठीक है यार, मैं क्या करता हूँ, और डिफ़ॉल्ट लोकेशन है हमारी, कौन सी लोकेशन है, हम चूज़ करो यार, हम इक्लिप्स वर्क स्पेस ही के अंदर रहते हैं ना, हाँ ठीक है, यहाँ पे आएंगे एंड यहाँ पे हम लोग, ठीक है, नेक्स्ट पे आएंगे एंड यहाँ पे आपको इंटरनल चूज़ करना है, सॉरी इंटरनल कैटलॉग में इंटरनल, और इंटरनल में आपको यहाँ पे क्विक स्टार्ट ऑलरेडी सेलेक्टेड रहेगा, आपको नीचे आना और यहाँ वेब ऐप सेलेक्ट कर लेना है, मेवन आर्कटाइप वेब ऐप 1.0, आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। नाम यहाँ पे दे देने कुछ, मैं दे दूंगा कॉम डॉट वेब ऐप या com dot web dot app and project का नाम देते हैं Y T, Y T, Y T spring या Y T web app, Y T web app. बाद में मैं इसको हटा दूंगा, सिर्फ आपको सिखाने के लिए कर रहा हूँ। एंड डैश यूज मैंने किया बीच में, और पैकेज का नाम मैं दूंगा com dot web dot app ही दे दूंगा। एंड बस ग्रुप आईडी है यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए, आर्टिफैक्ट आईडी एक तरीके का प्रोजेक्ट नेम है, एंड देन आपका पैकेज का नाम, पैकेज का नाम है। फिनिश कर दीजिए एंड थोड़ा सा वेट करिए। ये क्या करेगा, प्रोजेक्ट को क्रिएट करेगा। एंड अगर आपसे यस पूछता है, कुछ पूछ रहा है नीचे कंसोल पे, हम्म, आप यहाँ पे क्या करिए, एंटर कर दिए, बिल्ड सक्सेस हो जाएगा, ठीक है। अगर आपसे कुछ पूछ रहा है तो एंटर करिए, या वाई लिख के एंटर भी कर सकते हो, वाई मतलब यस। तो इसने क्या किया, देखिए एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए, ठीक है, वाई टी वेब ऐप। अब इसमें कुछ एरर्स आ रही हैं, उन एरर्स को हम लोग सॉल्व करेंगे, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कुछ भी, ठीक है। तो मैं हल्का सा जूम आउट कर देता हूँ, नॉर्मल आई थिंक आपको दिख रहा होगा, ठीक है, दिख रहा होगा, आई होप दिख रहा होगा। तो लेट्स सी, हम्म, ठीक है। तो एरर क्या आ रही है, ये सब चीज़ समझेंगे। प्रोजेक्ट हमारा क्रिएट हो चुका है एंड कुछ फोल्डर स्ट्रक्चर्स भी आपको समझाऊंगा, तो आपको बहुत आराम आराम से चीज़ें समझनी। तो सबसे पहले मैं प्रोजेक्ट को ओपन करता हूँ। देखिए प्रोजेक्ट को मैंने ओपन किया, ओपन करते ही ये सारी चीज़ें दिखेंगी आपको, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। java रिसोर्सेज को अभी नहीं ओपन करना, मैं कहूँगा तब ओपन करना है। हम एस आर सी पे, एस आर सी को ओपन करेंगे और जैसे आप एस आर सी को ओपन करोगे तो यहाँ पे मेन एक फोल्डर दिखेगा, एस आर सी के अंदर मेन है, मैं बनाता भी चलता हूँ यहाँ पे। देखिए हमें एस आर सी के अंदर क्या, एस आर सी के अंदर क्या मिला भाई, एस आर सी के अंदर हमें मिला मेन, ठीक है, एसआरसी के अंदर मेन। एंड जब आप मेन को ओपन करोगे ना तो आपको रिसोर्सेस नाम का एक फोल्डर मिला, बिल्कुल मेन को ओपन करोगे तो आपको रिसोर्सेस नाम का फोल्डर मिला। यहाँ पे एक फोल्डर बनाऊंगा java का, या, यहाँ पे टेस्ट का भी बना सकते हो, बट यहाँ पे मैं अभी देखो अगर java का फोल्डर ऑलरेडी है तो आपको बनाना नहीं, बट यहाँ पे मुझे नहीं दिख रहा है तो मैं राइट क्लिक करूँगा, न्यू पे जाऊँगा और यहाँ पे एक फोल्डर बना लूँगा java का, ये देखिए, ठीक है, java का फोल्डर बनाऊंगा। तो मेन के अंदर java है, रिसोर्सेस है, java के अंदर हमारी java से रिलेटेड जितने सोर्स कोड है सब जाएंगे, रिसोर्सेज के अंदर हमारे रिसोर्सेज जाएंगे, स्टैटिक फाइल्स वगैरह हैं कुछ हो जाएंगे, ठीक है। जस्ट मेन के अंदर java है, रिसोर्सेस एंड हमारा एक वेब ऐप्स नाम से फोल्डर है, एक हमारा वेब ऐप्स नाम से फोल्डर है, तो इसको थोड़ा सा ऊपर कर लो, वेब ऐप्स के वेब ऐप्स नाम से फोल्डर है। ये एक java का स्ट्रक्चर, java फोल्डर स्ट्रक्चर है, java प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर बोल दो या फोल्डर स्ट्रक्चर बोल दो, तो कुछ ऐसा है। कैसा? ऐसा ये है, इसके अंदर हमारा मेन है एंड मेन के अंदर हमारे रिसोर्सेस है। अगर ऑटोमेटिक बन के आ रहा है तब तो ठीक है, नहीं बन के आ रहा है तो आपको बनाना है गाइस ये रिसोर्स। तो बाय डिफॉल्ट बन के आ रहा है, बट पता नहीं इस वाले प्रोजेक्ट में हमारे बन के नहीं आया क्यों, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जब हम वेब ऐप्स ओपन करेंगे तो हमारे पास वेब डैश I N F है, तो वेब I N F एक हमारे पास और web I N F, web dash I N F नाम से हमारे पास एक और फोल्डर है, और यहाँ पे हमारे पास इंडेक्स डॉट जे एस पी है, index dot J S P file है, ठीक है। एंड ये फोल्डर इंपॉर्टेंट है यार, ये फोल्डर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बताऊंगा क्यों, क्योंकि इसके अंदर एक फाइल है web dot X M L file, वो हमारे पूरे एप्लीकेशन के कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, ठीक है। इसको ओपन करोगे, ये देखिए web dash X M L file है, that means यहाँ पे हमारे पास एक वेब डॉट XML file है, ये पूरे एप्लीकेशन की हमारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट फाइल है, इसके अंदर हमारे सर्वलेट्स कॉन्फ़िगर होते हैं। क्या सर्वलेट्स कॉन्फ़िगर होते हैं? तो फाइल को मैं दूसरे कलर से कर दूं, क्या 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 बोलती पब्लिक, यस, फाइल को मैं दूसरे कलर कर देना। तो ये हमारा एक फोल्डर स्ट्रक्चर बन के आया है। कुछ चीज़ें मैंने बनाई है बट ये ऑटोमेटिक बनना बना बना मिल, मिलता है प्रोजेक्ट के अंदर। अब देखो क्या करना है, एरर क्या आ रही है उसको सॉल्व कैसे करना है। जब आप जेएसपी को ओपन करोगे तो ये एरर आ रही है, वर्जन से रिलेटेड इशू आ रहा है, ठीक है, वर्जन से रिलेटेड इशू आ रहा है। तो अभी आप क्या करिए, राइट क्लिक करिए और इस फाइल को रीनेम बाय रीनेम पे जाइए और रीनेम में जेएसपी जगह एचटीएमएल कर दीजिए, एचटीएमएल कर दीजिए, ठीक है, एचटीएमएल। जैसे एचटीएमएल करोगे तो I think आपका एरर चला जाना चाहिए था, बट अभी भी नहीं जा रहा है एक बार, ठीक है। एक बार हम क्या करेंगे, प्रोजेक्ट पे चलेंगे, अपडेट मेवन प्रोजेक्ट पे जाएंगे एंड बिल्ड कर लेंगे एक बार और देखते हैं भाई इंडेक्स डॉट एचटीएमएल पे अभी भी ये नहीं गया है। हाँ, तो मैं क्या करूँगा, इस फाइल को एक बार डिलीट मारते हैं, ठीक है। क्या करना है मैं भी बताऊंगा, अभी आप टेंशन मत लीजिए। एंड वेब ऐप पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू एंड अगेन फाइल पे जाएंगे, इस बार हम दे देंगे index dot H T M L file. And यहाँ पे हम कुछ ऐसे एच वन लिख देंगे, एच वन this is, या लिख देते हैं welcome to, welcome to Welcome to Y T web application, save कर देंगे। तो हमारा प्रोजेक्ट में एरर जा चुकी है, but it is not a good good way, ठीक है। जेएसपी के अंदर एरर आ रही थी, उसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस ऐप को रन करके देखेंगे, टेस्ट करके देखेंगे। टेस्ट करने के लिए हमें चाहिए क्या, टेस्ट करने के लिए गाइस हमें चाहिए एक सर्वर, टॉमकैट सर्वर। तो हम टॉमकैट सर्वर लाएंगे, टॉमकैट सर्वर लाएंगे एंड टॉमकैट सर्वर को अपने इस प्रोजेक्ट के अंदर कॉन्फ़िगर करेंगे। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको आ जाना है यहाँ पे गूगल पे एंड यहाँ पे लिखना है टॉमकैट डाउनलोड, डाउनलोड एंड आपके पास बहुत सारे वर्जन्स मिलेंगे। देखिए बिल्ली जैसे बनी रहेगी। तो अभी देखो टॉमकैट इलेवन अल्फा पे चल रहा है, ठीक है। तो मैं टॉमकैट टेन यूज़ करूँगा। टॉमकैट टेन लेटेस्ट वर्जन है। Welcome to Tomcat ten software package page download कर सकते हो यहाँ से, ये सब चीज़ बता रहा है। एंड एक चीज़ और देखो यहाँ पे, users of ten onwards should be aware that as a result of move from J Java double E to Jakarta E as a part of the transfer of the Java double E to Eclipse Foundation, the primary package of all the, um, ठीक है। तो ये खुद बता रहे हैं कि अब ये जो टेन और टेन के बाद वाली जितने भी टॉमकैट के जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं टेन और टेन के बाद वाले, वो सपोर्ट करेंगे Jarkarta एक्स को। मतलब अब चेंज हो गया java एक्स से Jakarta एक्स, ट्रांसफर हो चुका है। This will almost certainly require code changes to enable migration, ठीक है। तो ये सिंपली कह रहे हैं कि अगर आप java नाइन यूज़ करोगे या नाइन या नाइन के पहले वाला वर्जन यूज़ करोगे तो java एक्स वाला सारा चीज़ यूज़ करना पड़ेगा, मतलब java डबल यूज़ करना पड़ेगा, जिसको हम लोग जे टू डबल ई बोलते हैं। लेकिन अगर आप टेन यूज़ कर रहे हो तो हो सकता है कि कोड चेंजेस आपको करने पड़े, जहाँ जहाँ java एक्स यूज़ कर रहे हो वहाँ वहाँ अब Jakarta एक्स यूज़ करना पड़ेगा आपको। तो मैं कहूँगा ठीक है, मैं Jakarta एक्स यूज़ करूँगा क्योंकि हम टेन यूज़ करेंगे, टॉमकैट टेन यूज़ करेंगे, ठीक है। I hope आपको समझ में आएगा। एक चीज़ और है, ये जो है टेन, टॉमकैट टेन है, वो सर्वलेट की एपीआई फाइव को सपोर्ट करता है। इसमें कहीं मेंशन भी होगा, I don't think मुझे दिख नहीं रहा है, बट यहाँ पे आप which version पे क्लिक करिए, ये देखिए, तो ये देखिए Tomcat is open source software Jakarta open source implementation of subset of Jakarta double E formerly Java double E technologies, different version of Apache are available. ये देखिए, ये पूरा वर्जन, पूरा वर्जन की स्पेसिफिकेशन है, सब चीज़ देख सकते हो। तो टॉमकैट टेन पॉइंट वन पॉइंट एक्स हम लोग ओपन कर रखे हैं अभी, ठीक है। ये वाला टेन पॉइंट वन पॉइंट एक्स जो कि सपोर्ट कर रहा है सर्वलेट स्पेसिफिकेशन सिक्स को, और अगर टेन यूज़ करोगे तो ये सपोर्ट कर रहा है सर्वलेट फाइव को। तो ये चीज़ याद रखिएगा कौन सा सर्वलेट स्पेसिफिकेशन एपीआई सपोर्ट कर रहा है। एंड जीएसपी को ये सपोर्ट कर रहा है थ्री पॉइंट जीरो। तो देखिए थोड़ा सा मैचिंग टाइप का है। टेन पॉइंट वन सपोर्ट कर रहा है ऑथेंटिकेशन थ्री पॉइंट, ठीक है, थ्री पॉइंट वन जीएसपी को स्पेसिफिकेशन और सर्वलेट स्पेसिफिकेशन सिक्स को। एंड बाकी जो java का वर्जन भी इन्होंने लिख रखा है कि इलेवन एंड लेटर को सपोर्ट करता है। तो ये वर्जन इंपॉर्टेंट है गाइस, आपको ये पता होना चाहिए कि आप कौन सा सर्वर का वर्जन यूज़ करो, कौन सा आप सर्वलेट एपीआई वर्जन यूज़ करो, सब चीज़। तो मैं कहूँगा ठीक है, ये सब चीज़ मैं समझ गया कि अगर हम टॉमकैट 10.1 डाउनलोड कर रहे हैं तो हमारा सर्वलेट स्पेसिफिकेशन 6 है, और 10.0 डाउनलोड कर रहे हैं 10.0.0 इन्होंने लिख रखा ना 10.0.0 के बाद जो भी एक्स है वो फाइव सर्वलेट स्पेसिफिकेशन फाइव को सपोर्ट कर रहा है। 10.1 पॉइंट के बाद जितनी भी चीज़ें वो सपोर्ट कर रहे हैं सिक्स को। तो ये चीज़ आपको इंपॉर्टेंट है, ये लाइन पट्टी याद रखिएगा भाई। वर्जन जब भी आपको, अगर आप एक अच्छे सॉफ्टवेयर डेवलपर हो तो आपको वर्जन के साथ खेलना आना चाहिए भाई, बहुत बार एरर आती है। तो मैं कहूँगा ठीक है हम टेन पे चले जाएंगे एंड यहाँ पे मैं जिप फाइल डाउनलोड कर लूँगा क्योंकि मेरे पास विंडोज़ नहीं है। आप लोग विंडोज़ का जिप डाउनलोड करिए, अगर विंडोज़ सिस्टम यूज़ कर रहे हो तो सिक्सटी फोर बिट ये वाला डाउनलोड करिए, सिक्सटी फोर बिट विंडोज़ सिस्टम। तो मैं जिप डाउनलोड करूँगा, जैसे जिप डाउनलोड करूँगा तो ये देखिए डाउनलोड कर देगा टेन पॉइंट वन पॉइंट एटीन वाला। मेरे में ऑलरेडी डाउनलोड है तो मैं डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ। मैं क्या करूँगा, मैं आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ यार, ठीक है। ये देखिए कहाँ गया, सो ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है, मैंने मैंने डाउनलोड डाउनलोड कर रखा है टेन पॉइंट। मैं बस आपको क्या करना है, जिप फाइल डाउनलोड होगी, इस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा और आपको ये वाली फाइल मिल जाएगी। इतना काम करना है, उसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। अब हमारे पास मेन चीज़ क्या है, हमने डाउनलोड कर रख तो लिया, रखने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, एक चीज़ और हमें इंपॉर्टेंट करना पड़ेगा, हमें कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा टॉमकैट ten point zero, ten point one है कि क्या है, टेन पॉइंट ज़ीरो पॉइंट क्या था भाई मुझे याद नहीं है, एक बार देख लेते हैं वर्जन। बंद क्यों कर दिया, हाँ डाउनलोड चलो, ten point one point one eight है, ten point one point one eight, one point one eight configure करना है और with Eclipse, Eclipse to run Java web app, ठीक है। ये चीज़ हम सिंपली कर चुके थे अपने सर्वलेट वगैरह की प्लेलिस्ट में बहुत बार किया है, बट फिर भी आप देख लीजिए भाई कैसे करना है। हमें यहाँ पे नीचे देखिए, ये देखिए यहाँ पे एक सर्वर्स नाम का टैब दिखेगा और यहाँ पे सर्वर नाम का टैब्स नहीं दिख रहा है तो आपको जाना है विंडो के अंदर, शो व्यू के अंदर, और यहाँ पे सर्वर्स दिखेगा, ये देखिए, इस पर क्लिक कर लीजिएगा, या फिर यहाँ भी नहीं दिख रहा है तो आप अदर्स पे जाइएगा और यहाँ पे सर्वर्स को सेलेक्ट करके ओपन कर लीजिएगा, तो यही वाला फोल्डर ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ये चीज़ नहीं होंगी, इसको मैं हटा दे रहा हूँ, मैंने हटा दिया। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा no servers are available, no servers are available, click here to link a server. तो राइट क्लिक करके न्यू कर सकते हो या इसी पे क्लिक कर सकते हो। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे न्यू सर्वर का एक ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ से आप सर्वर को ऐड कर सकते हो। मैं कहूँगा ठीक है, हम जो यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ कर रहे हैं गाइस अपाचे, अपाचे का टेन पॉइंट वन, एक बार देख लीजिए, ये देखिए टेन पॉइंट वन, टेन पॉइंट one, तो मैं यहाँ पे टेन पॉइंट वन ही यूज़ करूँगा। अगर आपके पास टेन पॉइंट जीरो होता तो आप ये वाला चूज़ करते, या पुराना वर्जन होता तो आप ये चूज़ करते। इंपॉर्टेंट है ये चीज़ बता दीजिएगा, मैं बता रहा हूँ आप और दूसरे को अगर आप बताइएगा सिखाइएगा तो आप भी बता दीजिएगा कि वर्जन कंफर्टेबल होना चाहिए भाई, अदरवाइज दिक्कत होगी। तो हम यूज़ कर रहे हैं टेन पॉइंट वन, तो मैंने टेन पॉइंट वन सेलेक्ट किया, नेक्स्ट किया, एंड बाकी मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। I think run time select करने के लिए नहीं आ रहा है क्या, एक बार देखिए। हाँ, तो यहाँ पे ये आपके में ये ऑप्शन नहीं आएगा, तो मैं यहाँ पे क्या क्लिक करूँगा, जैसे जैसे ये मैं पहले से ऐड कर रखा होता ना तो आपके में ये नहीं आएगा, मैं दिखाता हूँ आपको। इसको ज़रा रिमूव कर दूँ, फिर फिर इसको रिमूव कर दूँ, यस, रिमूव कर दूँ, यस।
ठीक है। सो ये देखिए आप यहाँ पे जैसे 10.0 सेलेक्ट करोगे और नेक्स्ट करोगे तो आपसे ये देखिए सर्वर कॉन्फ़िगर करने के लिए आएगा, ये नाम आप देख सकते हैं यहाँ पे, एंड then आप लोकेशन चूज कर सकते हो। तो मैं ब्राउज पे क्लिक करूँगा और ब्राउज पे क्लिक करूँगा, डाउनलोड्स पे जाऊँगा और जो आपकी टॉमकैट वाली डायरेक्टरी था ये आप क्या करिएगा, बिन की पेरेंट डायरेक्टरी सेलेक्ट करिएगा, मतलब बिन की पेरेंट डायरेक्टरी, तो बिन की मेरी जो पेरेंट डायरेक्टरी है वो यही वाली है, ये इसको सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। देखिए फिर से ये वाली अपाचे टॉमकैट 10.1.18 वाली डायरेक्टरी सेलेक्ट करिए एंड then next कर दीजिए एंड बस फिनिश कर दीजिए। कोई भी अभी एप्लीकेशन डिप्लॉय भी मत करिए, ठीक है। हो गया भाई, आपका सर्वर यहाँ पे आ चुका। अब आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अब आप अपने वेब प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करिए। अभी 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 थोड़ी चीज़ें और करनी पड़ सकती हैं, दिखाता हूँ मैं क्या। एंड यहाँ पे हमारा पुराना सर्वर भी थोड़ा सा दिक्कत कर गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पुराना ऐप भी उसको सही कर लेंगे हम लोग। अब हमारा सर्वर ऐड हो चुका है। सर्वर देखने के लिए फिर से आप सर्वर्स पे आइए, यहाँ पे राइट क्लिक करिए और यहाँ पे अपना सर्वर स्टार्ट करके देख लीजिए। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, ये देखिए स्टार्ट मैंने किया एंड आपका सर्वर स्टार्ट हो चुका है। देखिए सर्वर स्टार्टेड एट कंसोल पे देखिए सर्वर स्टार्टेड, ठीक है, और पोर्ट नंबर 8080 बाय डिफॉल्ट वो यूज़ कर रहा होगा। That mean server हमारे एक्लिप्स के साथ कॉन्फ़िगर हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, सर्वर्स पे आएंगे और अभी के लिए सर्वर को बंद कर देंगे, राइट क्लिक करेंगे, स्टॉप कर देंगे, स्टॉप हो गया सर्वर। अब हम क्या करना है, हमें अपने एप्लीकेशन को, ये जो वाई टी वेब एप्लीकेशन है, इसको अपने ही टॉमकैट सर्वर पे जो कॉन्फ़िगर किया उस पर डिप्लॉय करना कैसे, देखते जाइए। मैं राइट क्लिक पहले पॉम डॉट एक्सएमएल ओपन करूंगा और यहाँ पे मैं ऐड करूंगा java स्पेसिफिकेशन, सर्वलेट स्पेसिफिकेशन। आ जाइए एपीआई, तो मैं यहाँ आऊँगा, ओपन करूँगा मेवन रिपोजिटरी और यहाँ पे सर्च करूँगा servlet API, servlet API, servlet API है वो देखिए ये मूव कर चुकी है Jakarta X Jakarta dot servlet dot API पे क्लिक कर लूँगा और मैं यहाँ पे यूज़ करने जा रहा हूँ सिक्स वाली पे, सिक्स वाला वर्जन यूज़ करते हैं क्योंकि हाँ Tomcat ten point zero point one, ten point one point one eight है ना, तो याद करिए हम लोगों ने सीखा था, ये रहा कहीं इधर ही था, ये देखिए हम लोग ये वाला वर्जन यूज़ कर रहे हैं। तो हमारे पास सर्वलेट स्पेसिफिकेशन कौन सी होनी चाहिए, सिक्स पॉइंट वाली, तो हम यहाँ पे सिक्स पॉइंट ज़ीरो पॉइंट यही वाली यूज़ करेंगे। कॉपी करेंगे, इस पूरे को कॉपी कर लो एंड यहाँ पे आएंगे और डिपेंडेंसीज के अंदर पेस्ट कर देंगे, सेव कर लेंगे एंड then हम प्रोजेक्ट पे आ जाएंगे, अपडेट मेवन प्रोजेक्ट पे जाएंगे एंड अपना प्रोजेक्ट सेलेक्ट करेंगे, ओके कर देंगे। तो हमारे पास स्पेसिफिकेशन आ चुका है। एक चीज़ और करेंगे, अपने प्रोजेक्ट पे राइट क्लिक करेंगे, बिल्ड पाथ पे जाएंगे एंड कॉन्फ़िगर बिल्ड पाथ पे जाएंगे, लाइब्रेरीज पे जाएंगे और यहाँ पे हम ऐड ऐड लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे, सर्वर रन टाइम पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे जाएंगे और अपनी टॉमकैट वर्जन 10.0.1 को फिनिश कर लेंगे एंड अप्लाई कर देंगे। इतना चीज़ हो गई। अच्छा, हो सकता है कि आपके पास प्रोजेक्ट में एरर आए तो ये यही वाली दिक्कत है। देखिए मेरे पहले वाले पुराने प्रोजेक्ट में दिक्कत आ रही है तो मैं फिर से इसमें राइट क्लिक करूँगा, बिल्ड पाथ पे जाऊँगा एंड पुराने प्रोजेक्ट में भी ये लाइब्रेरी ऐड नहीं है इसलिए दिक्कत आ रही है। सर्वर रन टाइम पे क्लिक करूँगा एंड इसको सेलेक्ट करूँगा, फिनिश कर लूँगा एंड इसकी एरर भी चली जाएगी जब हम दोबारा से प्रोजेक्ट को बिल्ड करेंगे। बाकी ये एरर कौन से दे रहा है, आई थिंक ये एरर, ओके, ये अपने आप से एरर, ये error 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 क्या दे रहा है मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। इतना करने के बाद इतना करने के बाद अब हम प्रोजेक्ट को रन कर सकते हैं। राइट क्लिक करेंगे एंड रन एस पे जाएंगे, रन ऑन सर्वर पे जाएंगे एंड अपना सर्वर चूज करेंगे, नेक्स्ट करेंगे एंड फिनिश कर देंगे। आपका सर्वर स्टार्ट होगा और सर्वर स्टार्ट होगा और आपका application, yes here we go, आपका एप्लीकेशन रन हो चुका है। तो इस इस यूआरएल को कॉपी कर लीजिए एंड अब अपने ब्राउज़र पे चेक करिए भाई, ये देखिए welcome to Y T web application, और ये वही पेज चल रहा है जो आपने यहाँ पे बना रखा था, index dot H T M L page. इसके अंदर अगर आप कुछ और लिखते हो, लिख देता हूँ suppose this is home page of my web application, save करिए। बाय डिफ़ॉल्ट स्टैटिक रिसोर्सेज जो हैं उसमें चेंज होने पे आपका सर्वर स्टार्ट नहीं होगा, तो आपको मैनुअली स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आप रिफ्रेश करते भी हो तो आपका चेंजेस रिफ्लेक्ट नहीं है। राइट क्लिक करिए एंड यहाँ पे आप रन एस पे जाइए, रन ऑन सर्वर पे क्लिक करिए एंड अभी देखिएगा, ठीक है, आपसे पूछेगा, आई थिंक ये नहीं पूछा, हाँ ये देखिए, ठीक है। तो आपका सर्वर रिस्टार्ट करने के लिए पूछेगा तो कर दीजिए, अदरवाइज डायरेक्टली रीडिप्लॉय कर दीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका वेब एप्लीकेशन बन चुका है। बट अभी भी आपके एप्लीकेशन के अंदर कोई भी यहाँ पे ना जेएसपी है ना सर्वलेट है। तो अब हमारा मेन मोटिव है कि हम सर्वलेट को क्रिएट करते हैं एंड then हम सर्वलेट को रन करते हैं। कैसे, देखिए हम क्या करेंगे, I am going to create a servlet. तो अब देखो सर्वलेट सर्वलेट मतलब एक java क्लास है और java क्लास हमें java के अंदर बनानी है एंड java के अंदर बनानी है, तो हम मेन के अंदर ज़्यादा काम नहीं करेंगे। हम इस java और रिसोर्सेज का एक फोल्डर हमें ऊपर भी मिल चुका है, देखिए java रिसोर्सेज के अंदर, इसको ओपन करेंगे तो देखिए S R C slash main slash Java, ये यही वाला फोल्डर है जो नीचे है। तो हम कहेंगे ठीक है, हम ये राइट क्लिक करेंगे और एक पैकेज पहले बना लेंगे। हम कहेंगे पैकेज कॉम डॉट सर्वलेट्स, मैंने कॉम डॉट सर्वलेट नाम से एक पैकेज बना लिया। ये देखिए इसके अंदर सारे सर्वलेट होंगे, जो भी सर्वलेट आपको बनाना सब हम यहाँ पे बनाएंगे। मैं कहूँगा ठीक है यार चलो ओपन कर लो। राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और यहाँ पे एक क्लास बना लेंगे। क्लास का नाम दे दो, लॉगिन सर्वलेट देते हैं या हेलो सर्वलेट। हेलो क्लास का नाम हमेशा कैपिटल से स्टार्ट होगा, हेलो सर्वलेट। ये देखिए हेलो सर्वलेट बन चुका है। थोड़ा सा मैं फॉन्ट बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। और सर्वलेट कैसे बनाते थे हम लोग, एक्सटेंड करते थे। हमारे पास एक क्लास होती थी एच टी पी सर्वलेट, अगर याद हो, एक्सटेंड एच टी पी सर्वलेट। सबसे बढ़िया चीज़, ये जो एच टी पी सर्वलेट आ रहा है वो आ रहा है Jakarta dot servlet dot H T P dot H T P servlets के अंदर। That means ये अब हम लोग नई ए पी आई, नया वर्जन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। एंड हम लोग इसके अंदर इंप्लीमेंटेशन कैसे दे देते, मेथड्स को ओवरराइट करके। इस क्लास के पास बहुत सारे मेथड्स हैं, ये देखिए do get, do post, यहाँ पे ये देखिए do get है, do post है, do head है, do post है, do put है। तो ये सारे मेथड्स को हम लोग इंप्लीमेंट करके then हम क्या देते हैं, इंप्लीमेंटेशन, अपनी अपना कोड लिखते हैं। तो मैं राइट क्लिक करूंगा, मैं राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पे सोर्स में जाऊंगा और यहाँ पे देखिए ओवरराइड इंप्लीमेंट मेथड से क्लिक कर लीजिए। एंड हमें चाहिए सिंपली do get, बस पोस्ट को सपोर्ट अभी मैं नहीं दूंगा बस। और यहाँ से हमें अपनी इंप्लीमेंटेशन दे दूंगा। जब भी कोई गेट रिक्वेस्ट करेगा हमारे सर्वर पे तो ये मेथड चलेगा। तो मैं कहूँगा ठीक है, एक मैसेज मैं दे दूंगा अभी कंसोल पे, सिस आउट, सिस आउट लिख देते हैं hello I am hello servlet, servlet sout एक और करूंगा मैं, how are you. तो ये जो आप कंसोल लॉग कर रहे हो ये सारा system dot out dot print है, that means console पे आएगा, ब्राउजर पे नहीं आएगा। ब्राउजर मतलब आपको आउटपुट ब्राउजर पे जब आप कोई वेबसाइट खोलेगा तब ये नहीं दिखेगा। ब्राउजर पे दिखाने के लिए मुझे चाहिए होगा एक गेट राइटर जो कि मिलेगा रिस्पॉन्स। रिस्पॉन्स में हमें डेटा भेजना होगा, कैसे भेजेंगे, हम लिखेंगे रिस्पॉन्स डॉट गेट राइटर, हमें एक राइटर मिलेगा। एंड हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस राइटर से इसको पहले एक वेरिएबल के अंदर डालते हैं, हाँ प्रिंट राइटर होता है ये। एंड इस राइटर पे हम लोग प्रिंट करेंगे, राइटर डॉट प्रिंट एलन। अब ये जो आप प्रिंट करोगे ना ये जाएगा आपके ब्राउजर पे, तो एलन कर देते हैं, लिख देते हैं hello hello how are you, hello hello how are you, और एच वन बंद कर देते हैं। एच वन मतलब हम बड़ा भेजेंगे ब्राउजर पे, थोड़ा बड़ा बड़ा भेजेंगे, राइटर डॉट प्रिंट एलन, और यहाँ लिख देते हैं what about your health. दो क्वेश्चंस मैंने डाल दिए और एच वन को हम बंद कर देते हैं, बंद, ठीक है। तो ये जो दो लाइनें हमने प्रिंट की गई ये कंसोल प्रिंट हो गई, कुछ यहाँ पे दिखेंगे आपको इस वाले कंसोल पे यहाँ पे। और ये जो दोनों लाइन हमने राइटर के ऐप से प्रिंट की है वो जाएंगे रेस्पॉन्स में, मतलब ब्राउजर पे आपको देखेंगे, ठीक है। अब ये तो क्लास बन गई, लेकिन क्लास चलेगी कैसे? क्लास हमें चलाना होता है यूआरएल से। ये देखिए ये यूआरएल्स यहाँ पे आप स्लैश करके कुछ मारोगे तो ये यूआरएल्स है। तो यूआरएल को हमें अपने इस क्लास से मैप करना होगा। मैपिंग के लिए हम दो तरीके यूज़ कर सकते हैं, एक यूज़ कर सकते हैं हम लोग एनोटेशन और एक यूज़ करते हैं एक्सएमएल। तो हम लोग एक्सएमएल ही पढ़ रहे हैं तो एक्सएमएल ही देखेंगे। हमको आना है वेब डॉट एक्सएमएल के अंदर और यहाँ पे हम मैपिंग करेंगे, उस सर्वलेट की मैपिंग करेंगे, जो क्लास है उसकी मैपिंग करेंगे एक यूआरएल से। कैसे? सबसे पहले हमें डिक्लेयर करना होता है सर्वलेट, तो हम लिखेंगे सर्वलेट एक है हमारा जिसका नाम है हेलो। ये नाम अपने मन से आप कुछ भी लिख सकते हो, hello servlet and servlet, okay इस तरह नहीं लिखना होता है। सर्वलेट के अंदर दो और टैग होते हैं, एक होता है सर्वलेट नेम servlet name, servlet class नहीं, सर्वलेट नेम, और नेम के अंदर आपको सर्वलेट का नाम एक डिफाइन करना होता है, सर्वलेट नेम, और देन आपको सर्वलेट क्लास, और क्लास है हमारा com dot servlets dot hello servlet. एक चीज़ मैं और करूंगा, जानबूझ के यहाँ पे मैं स्पेलिंग गलत कर दूंगा जिससे क्लास ना मिले, और यहाँ पे एक एरर आएगी जब आप ये स्पेलिंग गलत हो जाती है या वो क्लास नहीं मिलती तो एक एरर आएगी, उस एरर को समझिएगा, वो एरर बहुत लोग को आती है, तो उसको सॉल्व करने का तरीका भी मैं बताता हूँ। तो ये हमारा एक सर्वलेट डिक्लेयर हो गया, एक वेब एप्लीकेशन को पता चल गया कि हमारा एक सर्वलेट है और एक सर्वलेट है। अब हम मैपिंग करेंगे इस सर्वलेट की, हेलो सर्वलेट की। कैसे सर्वलेट मैपिंग, मैपिंग के लिए हमारे पास एक टैग है सर्वलेट मैपिंग टैग, इसके अंदर सर्वलेट अगेन आपको लिखना सर्वलेट का नाम, तो किस सर्वलेट का मैपिंग कर रहे हैं आप, हेलो सर्वलेट की। अभी तो आपने नाम ऊपर दिया था इस सर्वलेट का, ये देखिए इसी की मैपिंग हम लोग कर रहे हैं, इसलिए सर्वलेट नेम ये चीज़ हमने सेम रखी है। देन हम यहाँ पे लिखेंगे यूआरएल पैटर्न हमारा होने वाला है हेलो। तो जैसे ही हेलो फायर अप करोगे ब्राउजर पे, पता चल जाएगा किस यूआरएल को आप हिट कर रहे हो और वो यूआरएल किससे मैप है, हेलो सर्वलेट से, और हेलो सर्वलेट की क्लास कौन सी है, com dot servlet dot hello servlet. तो इसका गेट मेथड चलेगा अगर आपने गेट रिक्वेस्ट मारी है तो। इतना करने के बाद अब आप क्या कर सकते हो, let's check it out something. तो हम क्या करते हैं, अपने एप्लीकेशन को राइट क्लिक करते हैं और रन पे जाते हैं, रन ऑन सर्वर पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे सर्वर चूज करते हैं एंड फिनिश करते हैं। और ये पूछ रहा है कि क्या आप रिस्टार्ट करना चाह रहे हो कि बिना रिस्टार्ट किए हुए मैं डिप्लॉय करना चाहता हूँ, करना चाह रहे हो। तो मैं कहूँगा नहीं, मैं तो रिस्टार्ट करना चाह रहा हूँ, मैं सर्वर को एक बार रिस्टार्ट कर लूँगा और आपका सर्वर ये देखिए स्टार्ट होकर एप्लीकेशन आ चुका है। अब आपको यहाँ पे वही यूआरएल पैटर्न डालना है, तो मैं लिखूंगा हेलो, एंटर करूंगा और आप देखोगे ये कह रहा है, ये देखिए ये एरर बहुत लोग को आती है, एरर को समझिएगा। ये कह रहा है error instantiating servlet class com dot servlet dot hello servlet, class not found. ये क्लास इसको नहीं मिल रही गाइस, इसलिए एरर आ रही है। और ये एरर बहुत लोग को आती है। एरर को सॉल्व कैसे करते हैं देखिए, ये क्लास नहीं मिल रही ना, ये क्लास इसलिए नहीं मिल रही क्योंकि हमने जानबूझ के स्पेलिंग गलत हो गई। तो मैंने तो जानबूझ के स्पेलिंग गलत की है, बट कभी कभी आप बिना जानबूझ के स्पेलिंग गलत करते हो, जानते नहीं हो और वहाँ पे दिक्कत हो जाती है। तो आप क्या करिए, चेक करिए भाई स्पेलिंग आपकी गलत तो नहीं है, स्पेलिंग सही करिए एंड अगेन राइट क्लिक करिए, रन एज पे जाइए, सर्वर पे जाइए और फिर से आप अपने सर्वर को रिस्टार्ट करके देन डिप्लॉय करिए। जब आप अपने सर्वर को रिस्टार्ट करके देन डिप्लॉय करोगे और उसके बाद आओगे और अपना यूआरएल पैटर्न सही डालोगे तो देखिएगा, ये देखिए ये जो आ रहा है hello how are you what about your health, ये आ रहा है आपके सर, सर्वलेट से, ये जो आपने प्रिंट किया था, ठीक है। साथ ही साथ में आपके कंसोल पे भी आ रहा है, देखिए तो दो लाइन कंसोल से आई, ये दोनों लाइन कंसोल पे प्रिंट हुआ, hello I am hello servlet and how are you, ये कंसोल पे प्रिंट हुआ, और hello how are you, hello या व्हाट अबाउट योर हेल्थ, ये प्रिंट हुआ ब्राउजर पे, यहाँ पे ये देखिए व्हाट अबाउट योर हेल्थ। तो ये सर्व यहाँ से आप डायनेमिक डेटा प्रिंट कर सकते हो। जैसे अगर आपको डेट भेजना है तो आप एक डेट बना लीजिए, एसक्यूएल की डेट क्यों बना रहे हैं, आप यहाँ बनाइए यूटिल की डेट बनाइए, date is equal to new date, current date आ जाएगी, और आप राइटर डॉट प्रिंटएलएन की हेल्प से, मदद से आप करंट डेट और करंट डेट की वैल्यू आप date dot to string, to string में डायरेक्ट डालिए, बाकी हम लोग समझ लेंगे। एच वन में बंद कर दीजिए, ठीक है, एंड बाकी राइटर की स्पेलिंग यहाँ पे सही कर दीजिए। तो अब ये डायनेमिक वैल्यू देगा हर बार डेट निकाल के सर्वलेट, क्योंकि ये क्लास है तो क्लास के पास, java क्लास के पास वो सारी java की पावर है भाई, ठीक है। तो कुछ भी आप कर सकते हो, और करने के बाद आप ब्राउजर पे उसको, तो मैंने रन अप कर दिया फिर से, एंड अगेन आते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं, पुराना वाला ही पेज, ये देखिए अभी ये करंट डेट आ रही है। तो जितने बार मैं रिफ्रेश करूंगा हर सेकंड डायनेमिक डेट आ रही है, तो नया डेट आएगा। तो इतना तो समझ गए। अगर आप जेएसपी लिखना चाह रहे हो तो एक चीज़ आपको और करनी पड़ेगी, I think JSP एक बनाते हैं। I am going to write JSP page. तो मैं राइट क्लिक करूंगा वेब पे एंड यहाँ पे एक फाइल बनाऊंगा, हम्म, नाम देते हैं log in dot J S P. And जब आप log in dot J S P बनाओगे और यहाँ पे कुछ लिखोगे या लॉग इन here, ये देखिए एरर आ रही है। ये कह रहा है कि java x dot servlet dot H T T P servlet, यहाँ पे java एक्स उठा रहा है, ये कह रहा है dynamic web project module facet version 2.3 was not found in, ये कुछ फेसेट वगैरह दिक्कत आ रही है। तो आपको क्या करना है, इसमें एक सेटिंग होती है, जो सेटिंग पुरानी सेट है इस प्रोजेक्ट के अंदर, तो अपने प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करिए, प्रॉपर्टीज़ पे आइए और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रोजेक्ट फेसेट्स, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आप क्या करिए, फेसेट्स को चेंज करिए। ये देखिए डायनेमिक वेब मॉड्यूल का जो फेसेट है वो 2.3 है, इसको हम क्या करेंगे अपना 6 कर देंगे और अपने java का वर्जन 17 कर देंगे, ठीक है। आ, बस बाकी अपने इधर रन टाइम पे आकर के अपना रन टाइम सेलेक्ट कर लेंगे एंड बस अप्लाई कर देंगे, अप्लाई एंड क्लोज कर देंगे एंड होपफुली, होपफुली ये एरर चली जानी चाहिए। तो देखते हैं भाई, एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। सो एक बार मैं देखता हूँ, अभी भी वही दिक्कत आ रही है, तो एक बार और मैं ट्राई करता हूँ। हम्म, ठीक है। सो डायनेमिक वेब मॉड्यूल है 6 है, java 17 है, ठीक है, मॉड्यूल भी हमारे पास लगा हुआ है, हम्म, ठीक है। एक बार हम लोग 6 के साथ 21 तो नहीं आ रहा है, हाँ 6 के साथ आई थिंक 21 आएगा क्या, एक बार देखते हैं 6 के साथ, लेट्स ट्राई इट आउट, ठीक है। तो टेंशन मत दीजिए, ये सब चीज़ें होती रहती हैं। एक बार हम क्या करते हैं, 5 और 17 देखते हैं, आई थिंक 5 और 17 चलेगा क्या, हाँ लेट्स सी, five and java eleven करते हैं ज़रा। हम्म फाइव और एलेवन तो है ही नहीं इसमें ना। हाँ ये रहा, हाँ देखिए एलेवन पे जा चुका है। इवन सिक्स पे भी इलेवन ही कर दीजिए, मुझे लग रहा है एक बार टेस्ट करिए, टेस्ट टेस्ट करिए, टेस्ट करिए। सिक्स पे देखते हैं, तो ये सब ये देखिए, तो java इलेवन करिए एंड हो सकता है इक्लिप्स का लेटेस्ट वर्जन हो तो java सेवनटीन भी चले। तो हम अभी हमारा फेस फेसेट्स सिक्स के साथ java इलेवन चल रहा है। बाकी आप वर्जन देख करके वर्जन के हिसाब से टेस्ट करिए। एंड बस अभी की एरर दे रहा है, आई थिंक अभी एरर ये चली जाएगी। ठीक है, एक बार मैं अपने इक्लिप्स को रीस्टार्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो let's restart the Eclipse. Okay, so मैंने इक्लिप्स को रीस्टार्ट किया है दोबारा से एंड इस बार कोई भी एरर नहीं आनी चाहिए हमारे पास। एंड here we go, हमारे इस एप्लीकेशन के अंदर कोई भी एरर नहीं आ रही, ना पॉम डॉट एक्सएमएल में एरर आ रही है एंड ना एस आर सी मेन के अंदर, वेब्स के अंदर, इन लॉगिन डॉट जे एस पी उसमें भी एरर नहीं आ रही है एंड एच टी एम एल में भी एरर नहीं। अभी मैं चेंज दिखा दूंगा आपको रन करके भी। लॉगिन डॉट जे एस पी को रन करते हैं ज़रा, राइट क्लिक करेंगे एंड चलते हैं रन एज पे, रन ऑन सर्वर पे क्लिक करेंगे एंड ओके, हाँ ठीक है, फिनिश अप मारो एक बार, double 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 दो बार चीज़ें हो गई, ठीक है, कोई बात नहीं। आप सर्वर को ओपन करिए, सर्वर्स पे क्लिक करिए, मल्टीपल इंस्टेंसेस आ गए, दोनों को डिलीट कर दिया, रिमूव कर दिए। सर्वर के बाद मल्टीपल हमारे प्रोजेक्ट के इंस्टेंसेस हो गए थे। अब आप राइट क्लिक करिए, रन करिए, सिंगल इंस्टेंस को ही रन करिए, नेक्स्ट पे करिए, ओके सर्वर सेलेक्ट करिए, नेक्स्ट पे करिए, एक ही इंस्टेंस है वाई टी वेब एप्लीकेशन, उसी पे फिनिश कर दीजिए। यस, अब देखिए कुछ कह रहा है, ये कह रहा है, ये कह रहा है, आपको क्या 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 बता रहा है, हम्म, ये कह रहा है, ये कह रहा है, हम्म, ओके ओके, कोई बात नहीं। आप क्या करिए, एक बार प्रोजेक्ट को बिल्ड करिए, प्रोजेक्ट पे जाइए, अपडेट कर दीजिए, ठीक है, अपडेट करना इंपॉर्टेंट है। एंड एक बार क्लीन भी कर लीजिए, बिल्ड ऑटोमेटिकली हो जाएगा, क्लीन कर लीजिए। हाँ, थोड़ा सा कभी कभी दिक्कत होती है तो एक बार बिल्ड और क्लीन ज़रूर से कर लीजिए आप। और वैलिडेटिंग में फिर से दिक्कत आने लगी क्या?
हम्म, फिर से दिक्कत आने लगी। एक बार फिर से राइट क्लिक करते हैं, प्रॉपर्टीज़ पे जाते हैं, java फेसेट्स कहाँ गया भाई, प्रोजेक्ट फेसेट्स पे अगेन देखिए 2.3 हो गया। तो इसको हम 5 के साथ java 11 ही सेट कर देते हैं, 5 के साथ java 11 सेट कर देते हैं, ठीक है। अगेन जब प्रोजेक्ट में आई थिंक क्लीन बिल्ड कर रहे हैं तब दिक्कत हो रही है। एक बार फिर से मैं क्लीन कर रहा हूँ, देखते हैं क्लीन, क्लीन होने पे अपने आप से दोबारा से आई थिंक सेट हो जा रहा है। नहीं, इस बार ठीक है। तो ये क्लीन वगैरह कर लीजिएगा। एंड फेसेट्स 5 के साथ 11 चलेगा अभी, ये जो क्लिप्स मेरा वर्जन है, या फिर 6 के साथ आप 17 कर लीजिएगा। देख लीजिएगा भाई आपको कैसे करना है, थोड़ा सा एक बार थोड़ा सा आप ट्राई कर लीजिएगा। मैं अगेन पे क्लिक करता हूँ, देखने भाई क्या दिक्कत है। अभी भी दिक्कत आ रही है कि अब सही चल रहा है। ये देखिए सर्वर आपका स्टार्ट हो चुका है एंड, uh, कोई बात नहीं, हम ज़रा देखते हैं, ट्राई करते हैं। हाँ, क्या था हमारा login dot J S P, देखते हैं चलता है कि नहीं। Login dot J S P नहीं चल रहा है अपन का। हेलो देखते हैं, हेलो ट्राई करते हैं एक बार। हेलो भी नहीं चल रहा है, हेलो भी नहीं चल रहा है, ना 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 ना, हेलो भी नहीं चल रहा है, हम्म, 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 हेलो भी नहीं चल रहा है। क्या इशू, क्या इशू आ रहा है? ओके, ये तो java है, वेब ऐप्स है, index dot H T M L है, login dot H T M L है। एक बार हम देख लेते हैं वेब डॉट एक्सएमएल में हम लोगों ने सही लिखा होगा तभी तो चला था, ठीक है। Login dot J S P H T M L ठीक है। एक बार अगेन हम लोग रीडिप्लॉय करते हैं ज़रा, ठीक है। रन ऑन सर्वर पे क्लिक करते हैं, 10 पॉइंट, ठीक है। वाई टी वेब एप्लीकेशन है। हम्म, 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 दिक्कत हो रहा है, कुछ कुछ तो दिक्कत हो रहा है। हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं अपना एक बार सर्वर विंडो पे चलते हैं, यहाँ पे आते हैं, सर्वर्स को ओपन करते हैं और सर्वर इसको एक बार रिमूव करते हैं। अगेन हम अपना डिप्लॉय करेंगे। हाँ, एक चीज़ और करते हैं हम लोग, इस प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करते हैं, प्रॉपर्टी भी चलते हैं, प्रॉपर्टीज़ पे चलते हैं और यहाँ पे एक ऑप्शन है बिल्ड पाथ में, देखते हैं क्या क्या है। सोर्स में, प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है, लाइब्रेरीज़ के अंदर, ठीक है, सारी लाइब्रेरीज हैं, मेवन की लाइब्रेरी है, सर्वर रन टाइम है, जे आर ई, ठीक है। ऑर्डर्स में क्या है, ऑर्डर्स एंड एक्सपोर्ट में ये सब चीज़ें सेलेक्टेड है, java रिसोर्स, java, ठीक है। और रिसोर्स में यहाँ पे एक्सपोर्ट में मेवन लाइब्रेरी और रन टाइम भी सेलेक्ट कर दूंगा, ठीक है। एंड इतना एक चीज़ इसको अप्लाई कर दीजिए। एंड एक चीज़ और देखिए, इसमें डिप्लॉयमेंट असेंबली में हमारे पास मेवन डिपेंडेंसीज हैं, ठीक है। और web resources, web app resources, Java, ठीक है, सब चीज़ ठीक है, फिनिश करेंगे। एंड अगेन हम अपना सर्वर्स गायब क्यों हो जाता है यार? एंड सो व्यू के अंदर चलेंगे, सर्वर्स के अंदर चलेंगे। हाँ ठीक है, अब एक बार हम डिप्लॉय करेंगे दोबारा से, नहीं होगा तो देखते हैं भाई क्या दिक्कत आ रही है, इसको होना पड़ेगा। एंड अगेन फिनिश करेंगे एंड रीस्टार्ट करेंगे सर्वर को। चलना चाहिए यार, क्यों नहीं चल रहा? यस देखा, चला चला। And login dot J S P देखते हैं, login dot J S P, ये देखिए login here and hello, सब चलेगा भाई, चलेगा क्यों नहीं, थोड़ा सा शिद्दत लगाओ तो। अब login dot J S P के अंदर आप पूरा लॉग जे एस पी लिख सकते हो, सब चीज़ लिख सकते हो, डायनेमिक चीज़ भी लिख सकते हो। जैसे हमने कहा हम यहाँ पे कुछ लिखते हैं यार, हाँ, कुछ लिखते हैं, प्रिंट कर दो डायरेक्टली, कुछ भी मैं लिखूँगा Durgesh dot to to upper case, ठीक है। तो Durgesh अपर केस में आना चाहिए output. Let's see login dot J S P पे, ये देखिए Durgesh अपर केस में सब चीज़ कर सकते हो आप, यहाँ पे पूरा जे एस पी लिख सकते हो। तो ये तरह भाई, ये तो रही भाई डायनेमिक java प्रोजेक्ट्स की। अब आप क्या करिए, सर्वर्स को क्रिएट करिए यहाँ खटाखट java रिसोर्स के अंदर, यहाँ पर सर्वर्स बनाइए, जितने मर्जी उतने सर्वर्स बनाइए, मैपिंग करिए उनके वेब डॉट एक्सएमएल के अंदर एंड सर्वर्स को चलाइए, जेएसपी बनाइए। यहाँ तक तो बात रही java वेब एप्लीकेशन की। अब बात करते हैं spring mvc को कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर एंड हम लोग कैसे काम करेंगे। ओके चलिए भाई वो वाला भी काम कर लेते हैं। चलो यार अब हम लोग spring कॉन्फ़िगर करते हैं और spring कॉन्फ़िगर करने से पहले हमें डिपेंडेंसी लानी होगी spring की। तो हम लोग ओपन करेंगे एग्जैक्टली वैसे ही जैसे हम लोग कर रहे थे। हम लोग अगेन हम आ जाते हैं अपने मेवन रिपोजिटरी के अंदर, जहाँ पे सारी रिपोजिटरीज हैं, मेवन रिपोजिटरी की पूरी पूरी प्रोफाइल है। एंड यहाँ पर हम लोग सर्च करेंगे spring MVC, spring MVC. सबसे पहले जो डिपेंडेंसी ओपन होगी या सबसे पहले जो रिजल्ट में आएगा उसी को आप ओपन कर लीजिए। ये देखिए spring वेब MVC, क्लिक कर लीजिए इस पर। एंड जो लेटेस्ट वर्जन है वही हम लोग यूज़ करेंगे 6.1.3, एकदम लेटेस्ट वर्जन। क्लिक करेंगे एंड हम लोग इसको कॉपी कर लेंगे। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि जब आप ये डिपेंडेंसी कॉपी करोगे, लगाओगे, तो ये अपने साथ बहुत सारी डिपेंडेंसीज को खुद से लेके आ जाएगा। देखिए सबसे पहले इसको देख लीजिए, ये spring web MVC contain spring model view, ये वाला पूरा मॉड्यूल है, रेस्ट वेब सर्विसेज मॉड्यूल है। It provides clean separation of domain, model code and web forms and integrate with all other features of the Spring framework, ठीक है। एंड इसको हम आ जाते हैं इक्लिप्स के अंदर एंड यहाँ पे अपने पॉम डॉट एक्सएमएल के अंदर कहाँ पे आ जाते हैं भाई, आ, अपने डिपेंडेंसीज के अंदर पेस्ट कर देते हैं। याद रखिएगा डिपेंडेंसीज के अंदर होना चाहिए, ये डिपेंडेंसी के अंदर नहीं, डिपेंडेंसीज के अंदर। एंड then हम क्या करेंगे, प्रोजेक्ट पे एक बार अपडेट कर लेंगे। वैसे तो ऑटो अपडेट अपने आप से हो जाता है, बट फिर भी मैनुअली भी एक बार कर लेंगे, ठीक है। एंड ठीक है यार, जब आप ये करोगे उसके बाद आप थोड़ा सा देखते जाइए, देखते जाइए, फिर से कुछ एरर देने लगा यार। एंड ये I think वही एरर दे रहा है क्या, हाँ अगेन अगेन, हाँ नहीं ये कुछ और दे रहा है।
हाँ ये कुछ वैसा ही एरर दे रहा है, कुछ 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 कुछ, कोई बात नहीं, अभी इस एरर को भी हम लोग टैकल करेंगे, ठीक है, सब चीज़ कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मैं आपको दिखाना चाहिए चाह रहा हूँ कि जब आपने क्या लगाया, आपने स्प्रिंग वेब एमएससी लगाया, उसके बाद आपके पास कौन कौन सी डिपेंडेंसी आ गई है। देखिए आप ओपन करिए लाइब्रेरीज को, लाइब्रेरीज के अंदर मेवन लाइब्रेरी, मेवन डिपेंडेंसीज और मेवन डिपेंडेंसी को ओपन करेंगे तो आपको देखोगे आपके पास आ चुकी है सर्वलेट एपीआई 6 जो है आपने तो अलग से लगा रखी थी, इसकी वजह से आई है। एक वेब एमवीसी 6.1.3, एओपी अपने आप आ चुकी है, बीन्स अपने आप आ चुकी है, कॉन्टेक्स्ट अपने आप आ चुका है, ऑब्जर्वेशन अपने आप आ चुका है, माइक्रोमीटर कॉमन्स अपने आप आ चुका है, स्प्रिंग कोर भी आ चुका है, एंड स्प्रिंग एक्सप्रेशन भी आ चुका है, स्प्रिंग वेब भी आ चुका है, जे यूनिट के लिए तो अलग से डिपेंडेंसी, तो core, core context, AOP, web MVC सब चीज़ आ चुका है, आपको अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं है। स्प्रिंग वेब एमवीसी लगा दीजिए अपने आप से, ठीक है, ये सब चीज़ आ चुका है। उसके बाद अब आपको क्या क्या करना है मैं आपको समझाता हूँ। डिपेंडेंसी तो आ चुकी है स्प्रिंग वेब एमवीसी की या एमवीसी की, स्प्रिंग और spring mvc की। एक बार हम लोग एक बार फेसेट फिर से चेक कर लेते हैं, फेसेट अपने आप चेंज क्यों हो जा रहा है ये देखने की ज़रूरत है। एग्जैक्टली अपने आप से फिर से चेंज हो गया, I don't know ये क्यों हो रहा है। इक्लिप्स आई थिंक हमारा अपडेटेड नहीं इसलिए हो रहा है कि किस लिए हो रहा है, आपको पता है तो कमेंट स्क्रीन में ज़रूर बताइए। फेसेट, फेसेट, फेसेट 5, वही वाला फेसेट 5 वाला मैं यूज़ करूँगा, ठीक है। हाँ, तो अगेन डिपेंडेंसीज सारी हमारी हैं, अगेन यस सारी डिपेंडेंसीज हमारी है। अब आपको थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत पड़ेगी। होता क्या है, होता क्या है, जब कोई रिक्वेस्ट आती है तो सबसे पहले सर्वलेट के ही पास आती है, ये चीज़ याद रखिएगा, सर्वलेट के पास आती है। तो अगर हमारे पास ये स्प्रिंग के मॉड्यूल्स हैं या ये हमारे पास सपोज स्प्रिंग है जो रिक्वेस्ट को हैंडल करेगा, स्प्रिंग है, स्प्रिंग कंट्रोलर्स बोलते हैं जो रिक्वेस्ट को हैंडल करते हैं। एंड इसके अंदर आप मल्टीपल कंट्रोल्स बना सकते हो गाइस, मल्टीपल कंट्रोलर्स, एक नहीं बहुत सारे कंट्रोल बना सकते हो जो स्प्रिंग के अंदर रिक्वेस्ट को हैंडल करेंगे, होम कंट्रोलर ऐसे करके बहुत सारे कंट्रोलर्स बना सकते हो। लेकिन इन कंट्रोलर के पास डायरेक्ट रिक्वेस्ट नहीं जाएगी, कंट्रोलर से पहले सबसे पास रिक्वेस्ट हमेशा सर्वलेट के पास आती है। तो हमारे पास यहाँ पे एक सर्वलेट होगा जिसको हम लोग फ्रंट सर्वलेट बोलते हैं, फ्रंट, ठीक है। तो हमारे पास एक फ्रंट सर्वलेट होगा, तो कोई भी रिक्वेस्ट आएगी गाइस तो वो सबसे पहले आएगी हमारे पास यहाँ पे, हमारे पास फ्रंट सर्वलेट के पास कोई भी रिक्वेस्ट आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे रिक्वेस्ट आएगी हमेशा। एंड ये फ्रंट सर्वलेट एक्चुअली एक क्लास यूज होकर बनती है जिसका नाम है डिस्पैचर सर्वलेट। तो हम डिस्पैचर सर्वलेट यूज करेंगे फ्रंट सर्वलेट को बनाने के लिए, डिस्पैचर सर्वलेट यूज करेंगे ये फ्रंट सर्वलेट को बनाने के लिए, डिस्पैचर सर्वलेट। थोड़ा सा छोटा कर लो, आ, कैसे लिख गया भाई इस टेक्स्ट को, हाँ ठीक है, डिस्पैचर सर्वलेट यूज करेंगे इस फ्रंट सर्वलेट को बनाने के लिए। तो सबसे पहले जब भी आप कोई भी रिक्वेस्ट करोगे, चाहे आपने स्लैश हेलो कर दिया या स्लैश लॉगिन कर दिया या स्लैश रजिस्टर कर दिया, तो कोई भी आपने रिक्वेस्ट किया तो सबसे पहले डिस्पैचर सर्वलेट के पास वो रिक्वेस्ट आएगी। देन ये डिस्पैचर सर्वलेट रिक्वेस्ट को डेलीगेट कर देगा कंट्रोलर के पास, ठीक है, ये डेलीगेट कर देगा, डेलीगेट कर देगा, ये रिक्वेस्ट को डेलीगेट कर देगा। देन अप्रोप्रिएट कंट्रोलर्स क्या करेंगे, रिक्वेस्ट को हैंडल करेंगे, रिक्वेस्ट को हैंडल करेगा, रिक्वेस्ट हैंडल कर लेगा। और ये डिसाइड होगा मैपिंग के लिए भाई कि कौन सा किसके पास, किस कंट्रोल के पास रिक्वेस्ट जा रही है, ये मैपिंग्स आपका रखे हो उसी से किस कंट्रोलर को रिक्वेस्ट डेलीगेट होगी, ये मैपिंग से डिसाइड होगा कि आपने यूआरएल पैटर्न पे कौन सी मैपिंग यूज कर रखी है या मैपिंग्स आपने किस कंट्रोलर के मैप कर रखी वो रिक्वेस्ट डेलीगेट होगा। सपोज आपने डेलीगेट कर लॉगिन वाला, आपने लॉगिन कंट्रोलर के लिए रखा रखा है तो यहाँ से डिस्पैचर सर्वलेट उसे लॉगिन कंट्रोलर में ले जाएगा, डेलीगेट करेगा। और अगर रजिस्टर वाला रजिस्टर कंट्रोलर पे डेलीगेट कर रखा है तो वो डेलीगेट करेगा रजिस्टर सर्वलेट के लिए, ठीक है। तो समझ गए, डेलीगेशन होगा बट कौन या किस पे कौन सा होगा ये डिपेंड करेगा कि आपने मैपिंग कैसे कर रखी है। फिर क्या होगा, जब रिस्पॉन्स आएगा तो रिस्पॉन्स सपोज यहां से आया, डेटा के साथ आया, तो डेटा रिस्पॉन्स डेटा के साथ आया है, तो डेटा के साथ जब रिस्पॉन्स आएगा गाइस तो बहुत सारी चीज़ होती हैं, सिर्फ एक चीज़ नहीं होती, बहुत सारी चीज़ होती है। यहाँ पे आया तो उस डेटा को व्यू के साथ मिक्स करना होता है, मतलब कुछ डायनेमिक डेटा आ रहा है, कुछ व्यू के साथ मिक्स हो, हो, होना होता होगा। तो यहाँ पे हमारे होते हैं व्यूज़, व्यूज़ होते हैं, यहाँ पे हमारे व्यूज़ होते हैं। तो एक रेक्टेंगल ले लो ये, तो व्यूज़ के साथ डायनेमिक डेटा लाने के लिए डिस्पैचर सर्वलेट व्यूज़ को रिजॉल्व करेगा और व्यूज़ को रिजॉल्व करने के बाद इसको डायनेमिक कंपाइल्ड डेटा मिलेगा। सपोज ये स्टैटिक डेटा है तो यहाँ से जो डेटा आएगा वो यहाँ पे रिजॉल्व होगा, व्यूज़ के अंदर डेटा फिल किया जाएगा, भरा जाएगा, एंड जो रिजल्ट होगा वो अगेन डिस्पैचर सर्वलेट के पास आएगा। देन डिस्पैचर सर्वलेट यहाँ से रिस्पॉन्स उसे भेजेगा, रिस्पॉन्स भेजेगा, रिस्पॉन्स। अब आप सोचो कि कितना डिस्पैचर सर्वलेट का मेन रोल है। डिस्पैचर सर्वलेट मतलब सर्वलेट ही सबसे पहले रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर रहा है, देन अप्रोप्रिएट कंट्रोलर्स चलाएगा, कंट्रोलर्स जो रिजल्ट देंगे, मॉडल्स जो यहाँ से आएंगे उन मॉडल को मिक्स करेगा व्यूज के साथ, एंड देन जो रिजल्ट होगा उसको रिस्पॉन्स में देगा। और यहाँ हमारा क्लाइंट बैठा होगा, यहाँ हमारा क्लाइंट बैठा होगा जो रिक्वेस्ट, जिसने रिक्वेस्ट किया था। ओके, तो हमें सबसे पहले एक डिस्पैचर सर्वलेट बनाना है जो सारी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर रहा हो, बेस्ड ऑन मैपिंग वो रिक्वेस्ट को spring कंट्रोल्स को डेलीगेट करेगा। तो चलो भाई बनाते हैं, आ जाते हैं यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, हम आ जाएंगे मेन के अंदर, वेब्स के अंदर एक सर्वलेट हमारे पास ऑलरेडी है, उसको बस मैप करना है। सर्वलेट का नाम है डिस्पैचर सर्वलेट। तो मैप करने के लिए हम आ जाते हैं वेब डॉट एक्सएमएल के अंदर, एंड यहाँ पे जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा आप करते जाइए एंड आपका काम हो जाएगा। अगर आप कुछ थोड़ा सा गड़बड़ होगा तो एरर्स आएंगे, सॉल्व कर लेंगे हम लोग। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग एक सर्वलेट मैप कर दें, तो हमारा पुराना सर्वलेट तो चाहिए नहीं, हम यहाँ पे आ जाते हैं हेलो सर्वलेट को कर देते हैं spring सर्वलेट, ठीक है। और नाम हमें यूज़ करना है dispatcher servlet with package name. तो पैकेज मुझे याद नहीं है, तो आप क्या करिए कमांड शिफ्ट टी, और अगर विंडोज यूज़ करो तो कंट्रोल शिफ्ट टी, और यहाँ पे आप सर्च करिए डिस्पैचर सर्वलेट, डिस्पैचर सर्वलेट यही है, इसको ओपन कर लीजिए, ओपन कर लीजिए सेलेक्ट करके। इस क्लास की बात मैं कर रहा हूँ। राइट क्लिक करिए और यहाँ पे एक ऑप्शन है कॉपी क्वालिफाइड नेम, कॉपी कर लीजिए, यहाँ पे आइए एंड यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। एंड इसी सर्वर इसी सर्वलेट की बात कर रहा था। एंड इसका नाम spring सर्वलेट है, ऑब्वियसली बात है, मैपिंग में नाम यूज़ होता ना, तो आप यही नाम यहाँ भी यूज़ करिए, ठीक है, ठीक है। और डैश नहीं यूज़ करते हैं, इसको हम लोग कैप्स लॉक में कर देते हैं, कुछ ऐसा करना, spring सर्वलेट। एंड अगेन इसको भी हम लोग क्या कर देते हैं, सॉरी, यहाँ से लेकर के spring सर्वलेट कर देते हैं। ये वायरल मैं सारा दे दूंगा, कुछ भी है सब डिस्पैचर सर्वलेट के पास जाए। इस पर आप फिल्टरिंग भी कर सकते थे, यहाँ पैटर्न पास कर सकते थे कि भाई सिर्फ और सिर्फ स्लैश spring से स्टार्ट होने वाले यूआरएल्स डिस्पैचर सर्वलेट के पास जाए, बट मैंने स्लैश दे दिया, मतलब सब कुछ सब कुछ इस डिस्पैचर सर्वलेट के पास चला जाएगा, जैसे मैंने आपको यहाँ पे डायग्राम में बता रखा है। चलो भाई ये मैप हो गया। साथ ही साथ में जैसे ही हमारा कॉन्टेक्स्ट लोड होगा या डिप्लॉय होगा, हम यहाँ पे एक spring की फाइल, spring कॉन्टेक्स्ट फाइल भी इनिशियलाइज कराएंगे। एंड उसके लिए मैं यहाँ पे एक इनिट पैरामीटर डालूंगा, इनिट पैरामीटर लिखूंगा, इनिट पैरामीटर कि जैसे भाई एक पैरामीटर इनिशियलाइज करेंगे और इनिशियलाइज में परम वैल्यू, परम नेम और परम वैल्यू होती है, तो param name, sorry param name हम डालेंगे, परम नेम हम डालेंगे context config location, param name context config location. तो ये बेसिकली पैरामीटर हमें बताएगा कि हमारे कॉन्टेक्स्ट फाइल का लोकेशन क्या है, जो spring की कॉन्फ़िगरेशन फाइल होगी। एंड परम वैल्यू की हेल्प से हम वो वैल्यू बता सकते हैं। Slash web dash I N F के अंदर एक फाइल होगी spring dash servlet dot J S P, servlet dot X M L file, J S P नहीं एक्सएमएल। तो हमें एक फाइल भी बनानी होगी spring डैश सर्वलेट, या आप कोई भी आप ऐप डैश सर्वलेट बना सकते हैं। तो ये बेसिकली हमारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है spring की, जिसके अंदर हम बीन्स वगैरह क्रिएट करेंगे। चलो भाई ये काम करेंगे। तो हमें एक फाइल और चाहिए, spring dash servlet dot XML file ही चाहिए। लेकिन ये फाइल कहाँ चाहिए? ये फाइल हमें चाहिए, नाम कॉपी कर लो, ये फाइल हमें चाहिए web dash I N F के अंदर। तो वेब I N F पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे चलेंगे, सॉरी ये कहाँ हो गया, ये कहाँ हो गया, फिर राइट क्लिक करेंगे वेब I N F पे एंड फाइल पे जाएंगे, ये फाइल हम लोग क्रिएट कर लेंगे। अब इसके अंदर क्या क्या लिखना है, इसके अंदर हमें तीन चीज़ बतानी है। एक तो spring किस पैकेज को कॉन्फ़िग किस पैकेज को स्कैन करे जिसके अंदर एनोटेशन बेस्ड क्लासेस रखी होंगी। दूसरी चीज़, हमें एनोटेशन बेस्ड चीज़ें इनेबल करनी है। तीसरी चीज़, हमें व्यू रिजॉल्वर चाहिए जो हमारे व्यूज़ को रिजॉल्व करे। ठीक है, ये तीन चीज़ें हमें बतानी है। सो let's see, हम ओपन करेंगे इंटरनेट और यहाँ से हम एक कॉन्फ़िग लाएंगे, एक कॉन्फ़िग फाइल लाएंगे। हम कहेंगे यहाँ पे spring कॉन्फ़िग फाइल, ठीक है, एक्सएमएल, या फिर आप यहाँ पे आ जाओ spring XML XML config file XML name space ये वाली ओपन हो रही है तो ये बेसिकली हमें नेम स्पेसेस कुछ चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये वाली इसको कॉपी कर लो, चिपकाओ, ठीक है। एंड बीन्स के अंदर हमें कुछ नेम स्पेसेस डालने हैं, यहाँ से नेम स्पेसेस उठा लो, नेम स्पेसेस उठा लो, पेस्ट कर दो, ठीक है। ये क्या कह रहा है, हम्म type beans must be declared, namespaces namespaces namespaces, ठीक है। तो दो बार मैंने बीन्स डिफाइन कर दी, ये क्या है भाई, इस डॉक टाइप को हटा दो यार, हाँ ठीक है, डॉक टाइप को हटा दीजिए, मतलब आप ऊपर वाले को ना लाइए, सिर्फ नीचे वाले को कॉपी करिए, नीचे वाली फाइल को कॉपी करिए, क्योंकि हमें एक्सएमएल, इक्विवेलेंट एक्सएमएल चाहिए, और नीचे वाले को पेस्ट कर दो बस। तो हमारे पास एक नेम, नेम स्पेस आ चुका है, बीन्स का नेम स्पेस आ चुका है। एंड नेम स्पेस में हमें लोकेशन दो चीज़ बतानी होती है, एक तो नेम स्पेस और एक लोकेशन, ठीक है। तो मुझे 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 दो चीज़ का और लोकेशन नेम स्पेस चाहिए, एक चाहिए एमवीसी और एक चाहिए कॉन्टेक्स्ट। तो मैं कहूँगा ठीक है, यहाँ पे आप लिखिए XML name space colon MVC, और मैं जैसे कर रहा हूँ वैसे करिएगा। ऊपर वाले को कॉपी कर लो यार, बीन्स को पेस्ट कर लीजिए, और इस बीन्स को क्या कर दीजिए, बीन्स को एमवीसी कर दीजिए। सेम अगेन आप एंटर करिए, XML name space colon context कर दीजिए एंड पेस्ट करिए, और इस बीन को आप चेंज करके कॉन्टेक्स्ट करिए। ये तो हमारे नेम स्पेस है। अब इसकी लोकेशन भी बतानी होगी हमें। तो एक तो ऑलरेडी हमारे पास लोकेशन बीन्स बीन्स की पड़ी है, हमें एमवीसी और कॉन्टेक्स्ट की बतानी है, तो हम इस दो को कॉपी करेंगे। याद रखिएगा डबल कोट्स के अंदर ही हमें चिपकाना है यहाँ, और यहाँ बीन्स की जगह हम क्या कर देंगे, एक एमवीसी कर देंगे। बीन्स जहाँ जहाँ बीन्स है वहाँ एमवीसी, यहाँ एमवीसी, और यहाँ भी बीन्स है, यहाँ भी एमवीसी। तो ये हमारा एमवीसी के लिए हो गया। फिर हमें कॉन्टेक्स्ट के लिए चाहिए, तो यहाँ पे हमारे पास एमवीसी है, वहाँ कॉन्टेक्स्ट, एंड अगेन यहाँ भी एमवीसी है, यहाँ भी कॉन्टेक्स्ट, एंड यहाँ भी एमवीसी है, यहाँ भी कॉन्टेक्स्ट। तो ये मैंने मैनुअल करना सिखा दिया, आप मैनुअल भी कर सकते हो। किसी की भी, अगर किसी का भी नेम स्पेस लगाना है, सिक्योरिटी का लगाना है, तो directly XML name space colon security and then location भी इसी हिसाब से चेंज कर लीजिएगा। इनकी लोकेशन आपको मिल भी जाएगी अगर आप इसको कॉपी करोगे, नेट पे ले जाओगे। एक बार मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे पेस्ट पेस्ट करोगे तो आप देखिएगा नेम स्पेस खुल जाएगी। I think dot dot X S D करके था ना, हाँ ये देखिए, ये नेम स्पेस है, इसी की लोकेशन बेसिकली हम लोग यहाँ स्पेसिफाई कर रहे हैं। अब हम वही तीन चीज़ बताएंगे। सबसे पहले हम इनेबल करेंगे एनोटेशन बेस्ड काम हो हमारा। तो मैं कहूँगा एनोटेशन बेस्ड काम के लिए हम एमवीसी के अंदर एक एनोटेशन ड्रिवन नाम से एनोटेशन उसको यूज़ करेंगे। तो आप लिखिए एमवीसी कोलन एनोटेशन ड्रिवन, ये देखिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ इंपॉर्टेंट बात है, एमवीसी पहले इसलिए लिखा है क्योंकि यहाँ पे हमने एमवीसी डाल रखा है। अगर यहाँ पे हम दुर्गेश लिख देते तो यहाँ हमें दुर्गेश कोलन एनोटेशन ड्रिवन लिखना पड़ता। और हो सकता है अगर एमवीसी वाला नेम स्पेस मैंने ऊपर डाल दिया होता बिना किसी नाम से, कोलन के बाद कुछ भी नहीं लिखता, ऐसे लिख देता। पहले हमने बीन्स डाल रखी ना, तो बीन्स वाले जितने भी डिक्लेरेशन है उसको मैं डायरेक्टली यूज कर सकता हूँ, बट एमवीसी वाले डिक्लेरेशन हमें एमवीसी कोलन से यूज करने पड़ेंगे। That means अगर हमें एमवीसी का कुछ भी यूज करना है तो एमवीसी कोलन यूज करेंगे। देन देखिए course, servlet, handler, free marker, configuration, हर चीज, इंटरसेप्टर, सब चीज़ यहाँ पे हम लोग एमवीसी कोलन से एक्सेस कर पा रहे हैं। अगर हम यहाँ पे दुर्गेश कर दिए होते, मैं दिखा देता हूँ भाई, ये कंफ्यूजन बहुत लोग को रहती है। दुर्गेश, दुर्गेश मैंने यहाँ पे लिख दिया, तो हमें यहाँ पे दुर्गेश से एक्सेस करना पड़ेगा क्योंकि भाई डिक्लेरेशन है वो ना, तो उसी से हम लोग यहाँ पे एक्सेस करते हैं और यहाँ भी हमें दुर्गेश ही लिखना पड़ेगा। ये देखिए, ठीक है, तो इस हिसाब से हम लोग काम करेंगे। एंड ये देखिए, तो ये चीज़ याद रखिएगा भाई कि आप डिक्लेरेशन कैसे कर रहे हो, उसके अंदर की चीज़ें यूज़ कैसे कर रहे हो। तो मैंने एमवीसी से ही कर दिया एंड ये सेल्फ क्लोजिंग टैग है, तो आप यहाँ पे सेल्फ क्लोजिंग टैग बता सकते हो। अब ये बेसिकली एनोटेशन ड्रिवन को इनेबल करने के लिए अब हम लोग एनोटेशंस को यूज़ करेंगे और हमारा spring ने इनेबल कर दिया है एनोटेशन बेस्ड काम, एनोटेशन बेस्ड कॉन्फ़िगरेशन। ओके, दूसरी चीज़ हम यहाँ पे एक और लाएंगे जो कि है कॉन्टेक्स्ट से, कॉन्टेक्स्ट कोलन कंपोनेंट स्कैन। हमें क्या करना है, हमें वो सारे कंपोनेंट्स स्कैन करने हैं किसी पैकेज से जो कंपोनेंट्स पे एनोटेशंस लगे हों और उनका काम मतलब spring को या कह सकते हो उनकी लोकेशन spring को पता चलनी चाहिए। तो जैसे ही आप कंपोनेंट स्कैन डालोगे ना, ये देखिए कॉन्टेक्स्ट कोलन कंपोनेंट स्कैन, तो ये बेस पैकेज दे रहा है कि पैकेज आपको कौन सा देना है। तो मैं कहूँगा मुझे आप स्कैन करिएगा, कॉम बना, कॉम पैकेज को स्कैन कर लीजिएगा। Com package means what? Com package com package means कि कॉम पैकेज के अंदर सब पैकेजेस वगैरह को सबको स्कैन कर लीजिएगा। मतलब अगर कॉम पैकेज के अंदर कोई भी अगर spring का एनोटेशन लगा क्लास है तो वो spring उसे कंसिडर कर लेगा और जो जिस लिए आपने एनोटेशन लगाया होगा वो काम हो जाएगा। जैसे कॉम के अंदर कोई ऐसी क्लास है जिसके ऊपर एट the control लगा है तो कंट्रोल काम करेगा, ठीक है, ये चीज़ समझिए। तो इसीलिए मैंने कॉम दे दिया जिससे वो सब पैकेजेस को भी उठा लेता है। तो कॉम को ही मैंने स्कैन करा दिया। वेयर is com? java के अंदर ये देखिए कॉम, मतलब इसके अंदर सारी क्लासेस काम करेंगी, सर्वलेट क्लास हो चाहे जो भी क्लास आपने बनाई हो, ठीक है। लास्टली मैं यहाँ पे रिजॉल्व करूँ, व्यूज, व्यू रिजॉल्वर बनाऊंगा एक। तो हम व्यू रिजॉल्वर किसकी हेल्प से बनता है, एमवीसी से मिल जाएगा या देखते हैं, एक बीन बनाना होता है, व्यू रिजॉल्वर में बीन बनाना होता है। तो बीन हम बनाएंगे, बीन में हमें क्लास बताना है, क्लास और क्लास यूज़ करेंगे हम लोग इंटरनल रिसोर्स व्यू रिजॉल्वर। बहुत सारी क्लासेस हैं but internal resource view resolver एक क्लास है। अगेन हमें पैकेज वैकेज तो पता नहीं, तो मैं क्या करूँगा, कंट्रोल या window shift control shift T दबाऊंगा एंड यहाँ पे लगूंगा इंटरनल रिसोर्स व्यू रिजॉल्वर। इस क्लास की बेसिकली बात कर रहा हूँ, सेलेक्ट करिए, ओपन कर लीजिए। इस क्लास पर राइट क्लिक करिए, कॉपी कर लीजिए एंड then आइए अपने यहाँ पे एंड पेस्ट कर दीजिए। ओ हमें फुल्ली क्वालिफाइड क्लास नेम चाहिए ब्रो, राइट क्लिक करिए, क्वालिफाइड नेम कॉपी करिए एंड यहाँ पे आइए, चिपकाइए। इस क्लास के बारे में बात कर रहा हूँ जो है O R G dot spring framework dot web dot servlet dot view dot internal resource view resolver. इस क्लास के बारे में बता आप पढ़ सकते हो क्या क्या आप कर रहा है। Convenient sub class for URL based view resolver that supports that supports internal resource क्या दैट सपोर्ट दैट सपोर्ट अब इसमें पढ़ना ही नहीं आ रहा। तो बेसिकली दो चीज़ हमें बतानी है इसमें, एक प्रीफिक्स और एक सफिक्स बतानी होती है। प्रीफिक्स एंड सफिक्स मतलब प्रीफिक्स में जो आपके व्यू हो शुरू कहाँ से हो और सफिक्स मतलब एंड कैसे होंगे। तो चलो भाई दो प्रॉपर्टी हमें, I have to define two properties inside here. तो मैं लिखूंगा चलो भाई पहली प्रॉपर्टी मेरी हो जाएगी प्रीफिक्स, जिसकी वैल्यू है हमारी, जिसकी वैल्यू है slash web I N F web I N F slash then views, ये उसकी प्रीफिक्स होगी एंड हम इसको सेल्फ क्लोजिंग बना सकते हैं, ठीक है। एंड then अगेन एक प्रॉपर्टी और है, प्रॉपर्टी नेम, ये होगा सफिक्स एंड इसकी वैल्यू होगी डॉट जे एस पी से ख़त्म हो रही होगी। तो ये व्यू रिजॉल्वर क्या करेगा, सफिक्स, सफिक्स। तो व्यू रिजॉल्वर हमारे व्यूज़ को बनाएगा। किसको बनाएगा, व्यूज़ को बनाएगा। व्यूज़ मीन्स कि जब भी कोई आप कंट्रोलर आपका चलेगा, यहाँ से जब भी कोई कंट्रोलर का चलेगा तो वो जो रिटर्न करेगा नाम, उस नाम को मिला करके व्यू बनेंगे हमारे इंटरनल रिसोर्स व्यू रिजॉल्वर जो है उसको व्यूज़ को बनाएगा। तो जैसे किसी कंट्रोलर ने, किसी कंट्रोलर ने सपोज इस कंट्रोलर ने एक नाम रिटर्न किया हेलो, तो व्यू रिजॉल्वर क्या करेगा, slash web I N F slash views slash hello slash या हेलो डॉट जे एस पी नाम से हमारा व्यू बन जाएगा। इसको थोड़ा ऐसा समझ, समझ, समझते हैं। सपोज इसने इस, इस कंट्रोलर ने, इस कंट्रोलर के एक मेथड ने हेलो रिटर्न किया, तो व्यूज़ कैसे बनेगा, व्यूज़ को ऐसे बनेगा, सबसे पहले आपका प्रीफिक्स आएगा slash web dash I N F slash views and then ये वाला नाम आएगा hello and then dot J S P आएगा। समझ गए, समझ गए क्या हो रहा है। तो ये हेलो जो है गाइस वो यहाँ से यहाँ पे आया ये, एंड बाकी इस ये वाला चीज़ जो है वो आपका सफिक्स है और ये वाली चीज़ आपकी प्रीफिक्स है। तो इसलिए हमारे व्यूज़ को क्रिएट किया गया या इसलिए हमारा internal resource view resolver create हुआ। बस अब कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर जो भी और भी बीन्स कॉन्फ़िगर करनी है, जैसे हाइबरनेट कॉन्फ़िगरेशन करना है तो आप यहाँ पे कर लीजिए, हाइबरनेट के बीन्स कॉन्फ़िगर कर दीजिए।
हाइबरनेट बीन्स कॉन्फ़िगर कर दिए। कोई भी कॉन्फ़िगरेशन करना है, ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट या कुछ भी कॉन्फ़िगर करना है, सिक्योरिटी कॉन्फ़िगर करनी है तो आप यहाँ पे सिक्योरिटी कॉन्फ़िगर कर दीजिए। कुछ भी कॉन्फ़िगर करना है यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दीजिए। ये बीन्स अवेलेबल होंगी जिनको आप यूज़ कर सकोगे। अगर कोई अगर spring किसी को यूज़ करना चाह रहा है तो वो भी यूज़ कर लेगा, ठीक है। तो आप अपने सिस्टम में अब यूज़ कर सकते हो, सारे बीन्स यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, अब हमें कंट्रोल बनाने की जरूरत है क्योंकि हमारी कॉन्फ़िगरेशन हो चुकी है, मतलब अब हमें कंट्रोलर बनाने, अब जो रिक्वेस्ट होगी डिस्पैचर सर्वर के बाद कंट्रोल के पास आएगी, डेलीगेट होगी, तो हमें कंट्रोल्स बनाने पड़ेंगे। तो चलो भाई यहाँ पे मैं बना लेता हूँ अपने java के अंदर एक पैकेज बनाते हैं। कॉम के अंदर बेसिकली पैकेज बनाना है, बट हम फाइल क्यों बना रहे हैं यार। राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे एंड क्लास भी क्यों बनाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, न्यू करेंगे एंड पैकेज बनाएंगे। पैकेज का नाम होगा कॉम डॉट कंट्रोलर्स, ठीक है। एंड ऑब्वियसली बात है ये कॉम के अंदर हमारे पास कंट्रोलर्स, कंट्रोलर्स पर राइट क्लिक करें, न्यू एक क्लास बनाएंगे। अभी देखते हैं पैकेज सही है कि नहीं। एंड लॉगिन कंट्रोल बनाते हैं, लॉगिन कंट्रोलर, ये क्लास बन गया। अब एक बार देखो यार हमारे पास जो हम्म, ठीक तो है। एक बार हम राइट क्लिक करते हैं, ओपन करते हैं ज़रा, व्यू इन कहाँ है भाई, इसको हम कैसे व्यू कर सकते हैं, सो इन। एक बार हम इसको ओपन करते हैं ज़रा सिस्टम में, java के अंदर कॉम है, कॉम के अंदर कंट्रोल सर्वर, ठीक है। तो हम यहाँ पे आएंगे, एक कंट्रोलर बनाएंगे, कंट्रोलर, और एक मेथड बनाएंगे पब्लिक लॉगिन के लिए। तो पब्लिक स्ट्रिंग रिटर्न करेगा लॉगिन पेज, रिटर्न कर देंगे लॉगिन, और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे रिक्वेस्ट मैपिंग। रिक्वेस्ट मैपिंग होता है बेसिकली क्या करने के लिए, मैपिंग कराने के लिए यूआरएल को इस मेथड से। तो बेसिकली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, जब भी किसी ने slash slash login fire up किया होगा तो रिक्वेस्ट तो सबसे पहले ऑब्वियस बात डिस्पैचर सर्वर के पास आएगी, बट स्लैश लॉगिन मैप है इस मेथड से, लॉगिन कंट्रोल से इस मेथड से मैप है। तो आपने स्लैश लॉगिन फायर किया, मतलब जब रिक्वेस्ट डेलीगेट होकर आएगी तो इस लॉगिन पेज पे, इस लॉगिन पेज वाले मेथड पे आएगी और यहाँ का कोई मेथड चलेगा या कोई कोड चलेगा, ऐसा आउट नहीं सिस आउट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लॉगिन पेज मेथड इनवोक, चीज़ समझने के लिए है बस, इनवोक्ड, ठीक है। और उसके बाद बस, और लॉगिन आपने रिटर्न किया, इसका सिंपल मतलब होता है कि हम स्लैश वेब I N F के अंदर व्यूज़ के अंदर लॉगिन डॉट जेएसपी चलाना चाह रहे हैं, क्योंकि slash web I N F slash views तो प्रीफिक्स से आ जाएगा और सफिक्स डॉट जेएसपी आ जाएगा और ये हमारा पेज का नाम हो जाएगा। तो हमारे पास लॉगिन डॉट जेएसपी एक पेज भी अवेलेबल होना चाहिए हमारे वेब I N F के अंदर। वेब I N F के अंदर राइट क्लिक करेंगे और एक हम बनाएंगे फोल्डर व्यूज़, स्पेलिंग भाई ध्यान से देखिएगा, बहुत बार गलती होती थी मुझसे और आपसे, तो ये चीज़ ध्यान रखिए। व्यूज़ पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और एक फाइल बनाएंगे login dot J S P and yes, ये हमारा पेज है। हम लिखेंगे H one, this is login page and एक मैं यहाँ पे आऊँगा, एक एच टू लिखूँगा ओपेंड विद spring कंट्रोलर, और कंट्रोलर का नाम जो है वो है क्या, login controller, login controller. Save कर दीजिए बस, और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। बस देखते हैं स्लैश लॉगिन फायर अप करते हैं, देखते हैं हमारा spring का कंट्रोल चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो इसको सब सेव कर लो एंड अपने एप्लीकेशन को राइट क्लिक करो, रन एज पे जाओ, सर्वर पे क्लिक करो एंड कुछ गलती होगी तो अब इस बात नहीं चलेगा, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम सॉल्व करेंगे और आप भी सॉल्व करेगा। तो हमारा एप्लीकेशन रीस्टार्ट हो चुका है एंड here we go. हम कुछ तो गड़बड़ हो गया मुझे लग रहा है। <laughs> हम लोग आते हैं, गड़बड़ हुआ है कि नहीं देखते हैं, let's see. हम लोग लॉगिन फायर अप करते हैं, सिर्फ लॉगिन एंटर करते हैं, here we go. हमारा कुछ भी गड़बड़ नहीं हुआ, सबको सही चल रहा है, परफेक्ट, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो this is login page open with Spring controller. Spring controller से आपने, आपने लॉगिन पेज अपना ओपन किया है। अब इसके अंदर कोई भी कोड डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। इवन लॉगिन के बाद अगर आप साइन अप कंट्रोल बनाना चाह रहे हो, साइन अप पेज बनाना चाह रहे हो, तो मैं क्या करता हूँ, बना के भी दिखा देता हूँ। एक, एक, एक पेज, ये देखिए login page method invoke, that means हमारे कंट्रोलर का ये वाला मेथड चला है। सपोज आपको एक पेज और बनाना है, एक मेथड और बनाना है, कंट्रोलर के अंदर ही मेथड स्ट्रिंग एंड ये है authenticate, authenticate and request mapping. इस मेथड को मैप करना चाह रहा हूँ ऑथेंटिकेट से, ऑथेंटिकेट, ऑथेंटिकेट एंड इसके अंदर ऐसा आउट करूँगा ऑथेंटिकेटिंग एंड कुछ मैं ज़्यादा करूँगा नहीं। यहाँ पे आते हैं ऑथेंटिकेट नामक एक पेज में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, that means हमारे पास एक ऑथेंटिकेट नामक पेज और होना चाहिए हमारे पास। तो मैं कहूँगा ठीक है, हम अपने व्यूज़ पर राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे चलते हैं और यहाँ पे एक फाइल बना लेते हैं ऑथेंटिकेट डॉट जे एस पी और हम कहेंगे this is authenticate page, authenticate success page and here view. अभी मैं डेटा भी पास करके दिखाता हूँ, सब चीज़ करके दिखाऊंगा, आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। सो let's see, अपने आप से रीडिप्लॉय भी कर देगा, आपको करने की ज़रूरत नहीं होगी अगर आपने कोई भी कोड में चेंज किया है तो। तो मैं देख लेता हूँ, वरना तो आप रीस्टार्ट करना जानती हैं। थोड़ा सा वेट करते हैं, let's see ये रीडिप्लॉय करता है कि नहीं करता है। करना तो चाहिए, नहीं कर रहा है तो हमें खुद से करना पड़ेगा। करता तो है भाई। रन पे चलेंगे, रन ऑन सर्वर पे क्लिक करेंगे, सर्वर चूज़ करेंगे, नेक्स्ट करेंगे एंड Here we go, ये देखिए अगेन हम अपना लॉगिन फायर अप करेंगे, लॉगिन एंड ऑथेंटिकेट फायर करेंगे, ऑथेन ऑथेंटिकेट, ये देखिए ऑथेंटिकेट सक्सेस पेज। तो इस तरीके से आप पूरा पूरा काम कर सकते हो। एंड एक हम बना देते हैं होम कंट्रोलर, होम के लिए भी एक फाइल बना देते हैं। लेट्स सी, होम के लिए भी हम लोग आते हैं कंट्रोलर पे, सॉरी कंट्रोलर्स पे राइट क्लिक करते हैं और एक कंट्रोलर बना लेते हैं, होम कंट्रोलर एंड हाँ होम कंट्रोलर बना लो, request mapping public string home page request mapping slash slash पे ही कॉन्फ़िगर कर दो, रिटर्न कर दो ये home dot J S, home page कर दो, डॉट जे एस पी तो सफिक्स से आ जाएगा, व्यू रिजॉल्वर के सफिक्स से आ जाएगा। एंड यहाँ पे मैं एक चीज़ लिखूंगा सिस आउट, देखते हैं होम पेज, सेव कर लीजिए ज़रा एंड देखते हैं भाई स्लैश हमारा होम के लिए तो स्लैश ही वायरल है ना, होम के लिए कौन सा वायरल फायर हो रहा है भाई, होम के लिए तो स्लैश ही वायरल ही फायर हो रहा है। हम्म, होम के लिए तो स्लैश ही वायरल फायर होता है। देखिए तो अभी तक रिस्टार्ट नहीं हुआ क्या यार, एक बार देखते हैं। होम के लिए इंडेक्स फायर करना पड़ेगा क्या, लेट्स सी। हाँ होम के लिए हमें लग रहा है जो यूआरएल देना होगा वो आई थिंक इंडेक्स देना होगा। लेट्स सी, इंडेक्स पे ही भी ट्राई कर लेते हैं हम लोग। एंड हमारा सर्वर कहाँ गया यार, सर्वर गायब हो जाता तो दिक्कत होती है, पता नहीं। सो वी में चलते हैं, कंसोल, कंसोल सर्वर तो ठीक है, कंसोल एक बार हम लोग राइट क्लिक करके रिस्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है, लेट्स सी। अभी भी, अभी भी, अभी भी, अभी भी ये होम नहीं ले रहा है, डॉट लग गया क्या कहीं यार। हम्म, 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 हम्म। जरा कॉन्टेक्स्ट पाथ लिखते हैं, हम्म, कॉन्टेक्स्ट पाथ लिखते हैं जरा, slash Y T slash web application. हम्म, देखते हैं slash Y T slash web app slash है ना ये, लेट्स सी।
हाँ लेट्स सी, अब देखते हैं ज़रा। हम्म थोड़ा दिमाग लगाओ यार, क्योंकि ये कॉन्टेक्स्ट पाथ है ना, तो इस कॉन्टेक्स्ट पाथ को हम लोग डायनेमिकली डायनेमिकली निकाल करके देन कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, मुझे लग रहा है। I hope this will work. अभी भी वर्क नहीं कर रहा है। हम्म तो उसके लिए कुछ और थिंक करना पड़ेगा हम लोग को। हम्म हम्म ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। स्लैश स्लैश काम करना चाहिए था, बट I don't think ये स्लैश काम कर रहा है, क्योंकि स्लैश होम चल रहा है, स्लैश लॉगिन चल रहा है, स्लैश ऑथेंटिकेट चल रहा है, तो स्लैश पे ही चलना चाहिए था। ऐसा क्यों नहीं हो रहा? ओके ओके लेट्स सी. हम लोगों की गलती यहाँ पे की, यहाँ पे हम लिखते हैं कंट्रोलर, तो हम लोगों ने लिखने में गलती कर दी यार। हाउ इट इज़ पॉसिबल, कैसे यार हो सकता है ये? तो ये चीज़ आप मत मत करिएगा, अदरवाइज आप भी परेशान होंगे जैसे मैं परेशान हो रहा हूँ। लेट्स सी, इस बार देखते हैं। ओके सर्वर सेलेक्ट नेक्स्ट, अभी भी दिक्कत कर रहा है। ओके अब हम लोगों ने जेएसपी नहीं बनाई, होम डॉट जेएसपी बना लेते हैं तो हमारा होम पेज चल जाएगा। लेट्स सी, हमें होम डॉट जेएसपी चाहिए ना, चलो भाई तो व्यूज़ के अंदर चलते हैं, न्यू पे चलते हैं, फाइल पे चलते हैं, होम डॉट जेएसपी लिख देते हैं this is home page, welcome to website using spring MVC. बस हमारा काम हो गया गाइस, हमारा काम हो गया। बस लास्टली मैं क्या करता हूँ, आपको डेटा पास करके दिखा देता हूँ कि एक्चुअली कैसे आप spring कंट्रोलर से डेटा पास करोगे अपने जेएसपी व्यूज़ के अंदर। और इसके अंदर सब चीज़ आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, इवन आप इसके अंदर थाइमलीफ वगैरह भी कॉन्फ़िगर कर सकते हो। कॉन्फ़िगर कैसे करना है मैं बताऊंगा। ये देखिए, welcome to website using spring MVC. Then अगर आपको लॉगिन पे जाना है तो लॉगिन पे जा सकते हो, लॉगिन ने ऑथेंटिकेट किया तो ऑथेंटिकेट पे जा सकते हो, ठीक है। इसके अंदर आप टेलविंड वगैरह यूज़ कर सकते हो, spring बूटस्ट्रैप यूज़ कर सकते हो, एवरीथिंग जो आप यूज़ करना चाह रहे हो, देयर इज नो लिमिट कि आप क्या यूज़ करना चाह रहे हो, ठीक है। अब मैं डेटा पास करके दिखाता हूँ। सपोज आपके होम कंट्रोलर से कोई लॉजिक एग्जीक्यूट हुआ, या आपके लॉगिन कंट्रोल से यहाँ से कोई लॉजिक एग्जीक्यूट हुआ यहाँ से, और आप चाहते हो कि हम यहाँ से डेटा पास करें अपने लॉगिन पेज के अंदर, तो how to pass data from controller to view, कैसे? देखिए हमारे पास एक मॉडल ऑब्जेक्ट होता है, मॉडल ऑब्जेक्ट को ले लीजिए अपने पैरामीटर के अंदर। बस इस मॉडल के अंदर आप डेटा स्टोर कर दिए कुछ भी, वो डेटा चला जाएगा अपने आप से व्यू के अंदर। तो मैं मॉडल के पास एक मेथड होता है ऐड एट्रीब्यूट, ऐड एट्रीब्यूट्स भी, ऐड एट्रीब्यूट भी, की वैल्यू पेयर में। सपोज आपने नाम यहाँ से पास किया और नेम आ रहा आपके डेटाबेस से, अभी तो मैं स्टैटिक लिख दे रहा हूँ दुर्गेश कुमार तिवारी, एंड यहाँ पे ये नेम को आप यहाँ पे डाल दीजिए। ये नेम कहीं से भी आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बस अब इस मॉडल को आप डायरेक्टली वहाँ पे एक्सेस कर सकते हो, दैट मीन्स मॉडल के कीज़ को एक्सेस कर सकते हो। मतलब हम नेम को डायरेक्टली अपने व्यू के अंदर एक्सेस कर सकते हैं, लॉगिन के लॉगिन के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। कैसे? देखिए हम यूज़ कर सकते हैं जेएसपी, एंड जेएसपी के अंदर डायरेक्टली हम लोग और रिक्वेस्ट डॉट गेट एट्रीब्यूट की हेल्प से नेम को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। नेम की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी। दिखाता हूँ आपको, दिखाता हूँ। राइट क्लिक करेंगे, रन पे जाएंगे, रन ऑन सर्वर पे क्लिक करेंगे, सर्वर सेलेक्ट करेंगे, here we go, finish कर देंगे, रिस्टार्ट कर लो सर्वर एंड आप देखोगे जैसे मैं लॉगिन क्लिक करूँगा, ये देखिए दुर्गेश कुमार तिवारी आपके डायनेमिक डेटा आ रहा है कहाँ से, आपके कंट्रोलर से। ये दुर्गेश कुमार तिवारी मैंने कहाँ पास किया भाई, ये मैंने पास किया अपने कंट्रोलर से पास किया। या फिर अगर आप रेगुलर एक्सप्रेशन यूज़ करना चाह रहे हो, रेगुलर एक्सप्रेशन मीन्स कि भाई अगर आप एक जेएसपी का ईएल भी होता है एक्सप्रेशन लैंग्वेज, उसको यूज़ करना चाह रहे हो तो डायरेक्टली भी आप नेम को एक्सेस कर सकते हो। दिखाता हूँ, ऐसा लिखो एंड डायरेक्टली नेम को एक्सेस कर लो, नेम, बस कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो नेम आपका प्रिंट हो जाएगा, हो जाना चाहिए, हो जाएगा, ठीक है। तो let's see, server select कर लो, next finish, let's see let's see let's see, refresh करो, नहीं आ रहा तो I think E L, ये जो एक्सप्रेशन लैंग्वेज है बाय डिफॉल्ट इग्नोर्ड है, तो मैं इनेबल करूंगा इसको। मैं लिखूंगा यहाँ जेएसपी की हेल्प से लिखूंगा at the rate page at the rate page is E L ignored, इसको कर दूंगा फॉल्स। इग्नोर्ड ही होता है ना, I don't know, ignored ही होता है शायद, याद नहीं यार, इतना सारी चीज़ें याद कहाँ रहेंगी, आपको भी याद नहीं करना, नेट से देख लेंगे अगर नहीं याद होगा तो देख लो। यस, रिफ्रेश करो ज़रा। ओके, सो ये कह रहा है कि इग्नोर होता है शायद, यहाँ पे इग्नोर होता है। एंड अब फिर से हम लोग रिस्टार्ट करते हैं, बार बार रिस्टार्ट करना पड़ रहा है तो करना पड़ेगा, कोई बात नहीं। नेक्स्ट करते हैं, फिनिश कर लेते हैं एंड अगेन यहाँ पे आ जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं एंड अभी भी ये दिक्कत कर रहा है, कह रहा है कि इनवैलिड। हम लोग ने क्या कर लिखा है, हाँ डायरेक्ट हम लोग गलत है, is E L ig ignored. जरा नेट पे आओ, सर्च करो जरा, is E L ignored directive. हाँ कहाँ गया, हाँ इग्नोर्ड ही तो है यार, कॉपी करो, पता नहीं ऐसा काहे को हो रहा है। अच्छा पेज शायद अलग लगेगा, I don't know, इतना भूल गया मैं यार, दोबारा से देखना पड़ेगा मुझे। कोई बात नहीं, हमने नेट से उठाया, ज़रूरत पड़ेगी तो देख लेंगे क्या दिक्कत जा रही है।
यस, आ जाते हैं वापस, राइट क्लिक करें, रिफ्रेश कर लो, ये देखिए, ठीक है। तो आपका नेम डेटा डेटा आपका आ चुका है आपके व्यू से। तो इस तरीके से गाइस हम लोग पूरा कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। एंड जैसे मैंने यहाँ पे पास किया है गाइस, क्या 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 जैसे मैंने पास किया, सिंपली एक नेम पास करके मैंने आपको दिखा दिया, उस तरह से आप क्या कर सकते हो, पूरी लिस्ट मॉडल के अंदर रख दो, देन लिस्ट आप वहाँ से एक्सेस कर लो, लूप लगा के काम कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। हमने आई थिंक अपने spring के सीरीज में हमने कॉन्फ़िगर किया। तो हम लोगों ने यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन का टॉमकैट यूज़ किया, लेटेस्ट वर्जन की spring boot यूज़ की, spring यूज़ किया, लेटेस्ट वर्जन का spring mvc यूज़ किया, लेटेस्ट वर्जन का सर्वलेट एपीआई यूज़ किया, सब कुछ यूज़ किया। और हमने यहाँ पे XML बेस्ड कॉन्फ़िगरेशन हम लोगों ने कंप्लीट कर ली है। This is how we have completed this XML based configuration. अगर आपको ये चीज़ चाहिए होगा तो नेक्स्ट कमेंट स्क्रीन में बताइएगा। एंड नेक्स्ट हम लोग अगली तगड़ी वीडियो के अंदर हम लोग यूज़ करेंगे java. हम लोग कहीं भी एक सिंगल लाइन भी XML का यूज़ करेंगे, कॉन्फ़िगर करेंगे, एंड ये चीज़ भी आपको आनी चाहिए spring boot के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। चले भाई, मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए ध्यान रखिए। जय हिंद, भारत, बाय बाय। और हाँ यार, अगर आप यहाँ तक देख रहे हो वीडियो तो आप थम्सअप देना मत भूलिएगा। इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं two thousand like, and comment, comment आप सौ करा दीजिएगा, बस सौ कमेंट्स फटाक से कराइए, जिससे हम नेक्स्ट वीडियो डाल, डाल पाएँ ऐसे ऐसे क्रैश कोर्सेज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, जय हिंद, भारत, बाय बाय।